हाँ जी बच्चा पार्टी, कैसे हैं आप सब? Welcome to Doubtnut. हम्म, हमेशा की तरह मुझे पता है कि आप सब बहुत अच्छे हैं और बहुत अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे हैं और अपना ख्याल भी रख रहे हैं, है ना? ख्याल रखना पड़ेगा क्योंकि आपको क्लास जो अटेंड करनी है। हम्म, चलिए बच्चे पार्टी, मैं हूं विजेता, आपकी Biology टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे थे अपने चैप्टर के बारे में। कौन सा था ये चैप्टर? ये चैप्टर है जीव जगत का वर्गीकरण, राइट? जहां पे आज हम क्या पढ़ेंगे? कवक यानी कि फंजाई। जो ये सब देख रहे हैं आप, ये सब क्या है? फंजाई है, ठीक है। ओके, तो जो बच्चे आज यहाँ पर नए जुड़े हैं हमारे साथ, तो प्लीज अगर आपको आज समझने में थोड़ा सा दिक्कत होता है ना, तो पहले जाके प्रीवियस वीडियोस को देखो, वहां पे देखो कि एक्चुअली में चल क्या रहा है यहाँ पर, ठीक है। वहां देखोगे समझ में आएगा और कंटिन्यूएशन बनेगा। एक थोड़ा ब्रेक आता है तो क्या होता है कि हम चीजें भूलने लगते हैं, कंफ्यूजन में आ जाते हैं, लेकिन अगर आप कंटिन्यूएशन में आओगे तो नहीं भूलोगे और ना ही कोई गड़बड़ होगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कवक जगत को, ठीक है। फिर हम क्या बात करें, कवक की संरचना के बारे में बात करेंगे, फिर हम कवक में पोषण देखेंगे, ठीक है। फिर हम देखेंगे इसका आखिर में वर्गीकरण। ओके, चलो तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आप देखो कि कवक, हम्म, रुको एक मिनट, कुछ कवक है यहाँ पे, ये मैं दिखाती हूँ आपको। ओके, अभी दिखाते हैं। ये देखो, आप सोच रहे होंगे क्या है ये सब, लेकिन ये सब क्या है? कवक है, फंगी है ये सब, है ना कितनी खूबसूरत। लेकिन बच्चा पार्टी, इनकी खूबसूरती पे इतना ध्यान मत देना, बहुत खतरनाक भी है ये सच में, ठीक है। चलो आगे बढ़े। ओके, आगे बढ़ते हैं। और इसके अब ये जो कवक है हमारे पास, तो ये कवक है तो ये क्या है, ये कहीं कहीं हमारे लिए इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है, और कहीं कहीं क्या है, हार्मफुल भी है। देखो, हर एक अगर सिक्का होता है ना, एक कॉइन होता है, उसके भी क्या होते हैं, दो पार्ट होते हैं, ठीक है, हेड और टेल। इसी तरीके से कोई भी चीज है उसका एक अच्छा पार्ट होता है और एक नेगेटिव पार्ट होता है, ठीक है। अगर आप यूट्यूब पे क्लासेस देख रहे हो, यूट्यूब चलाते हो, ठीक है, यूट्यूब पे क्या है, आप क्लासेस देख रहे हो तो वो एक अच्छा पार्ट है, ठीक है, और दूसरा नेगेटिव पार्ट भी है जहां पे हम दिमाग फालतू जगह में घुमाते हैं। तो अपन क्या सोचते हैं कि चलो नेगेटिव चीजें छोड़ के अच्छी चीजों की ओर जाते हैं। हाँ, वैसे ही ये जो कवक है, ये जो फंजाई है, ये क्या है, इसका एक पॉजिटिव पार्ट भी और एक नेगेटिव पार्ट भी है। पॉजिटिव पार्ट में जहां पे इसके अच्छे क्या है, कैरेक्टर्स हैं, गुण हैं, जहां पे हमको ये, अ, यूजफुल है। और नेगेटिव पार्ट में जाएंगे तो देखेंगे कि भाई ये हार्मफुल भी बहुत है हमारे लिए। तो चलो थोड़ा सा देख लेते हैं, एक ओवरव्यू ले लेते हैं कि इसके लाभकारी, लाभकारी गुण, ठीक है, लाभकारी, लाभकारी गुणों की बात करते हैं चलो सबसे पहले, ठीक है। तो भाई लाभकारी गुण हम क्या है कि क्या है, ईस्ट। हाँ, ईस्ट का नाम सुना है? ईस्ट क्या होता है? हाँ, ये बेकरीज में यूज होता है, हम्म, बेकरी में यूज होता है। कहां पर? ब्रेड, ठीक है, ब्रेड बनाने में, ठीक। और घर में भी यूज होता है ईस्ट। क्या जब मम्मी घर में क्या बनाती है, छोले भटूरे, देखते हो कि उसमें जो मैदा गूंथते हैं तो सडनली क्या होता है, इसको थोड़ी देर उसमें कुछ हम इनो वगैरह डाल के रख देते हैं, या फिर जो है क्या करते हैं, हम्म, जो खाने वाला सोडा होता है वो डाल देते हैं, है ना, बहुत सारी चीज़ होती है। तो उसमें भी क्या होता है कि एक तरीके से वो फूलने लग जाता है, है ना, भटूरा तो अभी तो एकदम फूला फूला बनता है, है ना, ठीक है। उसके बाद ये जो ईस्ट है दूसरी जगह कहाँ यूज आता है, ये ये फर्मेंटेशन में यूज होता है, ठीक है, फर्मेंटेशन में, ठीक है। फर्मेंटेशन, फर्मेंटेशन जैसे कि आ, किसी चीज को मतलब फर्मेंट करना, ठीक है। फर्मेंटेशन का क्या एग्जांपल दे सकते हैं? <laughs> कमेंट में बताओ, मुझे उसका वो पर्टिकुलर नाम याद नहीं आ रहा है। फर्मेंट को क्या कहते हैं हिंदी में? मतलब सड़ाना, है ना, यही बोलेंगे शायद। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, उसके बाद बियर फैक्ट्रीज में यूज होता है, ठीक है, जो बियर फैक्ट्रीज होती हैं वहां पे यूज होता है, ठीक है, अल्कोहल में, अल्कोहल, ठीक है, ये सब चीजें। देखो ये, ये जो बियर हो गई, ये जितने भी अल्कोहल होते हैं, इससे क्या होता है कि ये सब फर्मेंटेड होती हैं, ठीक है, फर्मेंटेड उनको सड़ा के फिर बनाते हैं, है ना, इसीलिए। चलो उसके बाद क्या हो गया, एंटीबायोटिक्स की बात करते हैं हम, एंटीबायोटिक्स, राइट। फिर यहाँ तो ये बेकरी और फर्मेंटेशन में, फिर हमारे पास आता है एंटीबायोटिक, ठीक है। एंटीबायोटिक कौन सी, पेनिसिलियम, हम्म, पेनिसिलियम, ठीक है। फिर अगर हम अपनी फार्मिंग की बात करते हैं, मतलब कृषि की बात करते हैं, हाँ, कृषि की अगर बात कर रहे हैं हम लोग, तो कृषि में क्या करता है ये, अप अप घटक के रूप में, ठीक है, और भोजन में तो मैंने बता ही दिया है, ठीक है, भोजन में भी ये यूज हो जाते हैं। भोजन कैसे, मशरूम, मशरूम क्या है, कवक है, हाँ ओके। और उसके बाद किस चीज में यूज कर सकते हैं इसको हम, आ, कीट नियंत्रण, ठीक है, यानी कि जो इंसेक्ट्स होते हैं उसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। तो ये सब क्या होगा, एक लाभकारी, इसके पॉजिटिव जो कैरेक्टर्स हैं, ठीक है। अगर हम नेगेटिव्स की बात करते हैं, हम्म, तो जो नुकसान है, नेगेटिव यानी कि हानिकारक, हानिकारक गुण, ठीक है। तो यहाँ क्या क्या आएगा हानिकारक गुण में आएगा, आ, हानिकारक गुण में सबसे पहले गेहूं में ये रोग पैदा करते हैं, है ना, गेहूं, गेहूं में क्या हो रहा है, रोग पैदा हो रहा है, ठीक, इससे पक्सेनिया, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद क्या हो रहा है, बीमारी पैदा करते हैं, बीमारी जैसे फूड पॉइजनिंग, हाँ फूड पॉइजनिंग, हाँ ठीक है। फूड पॉइजनिंग में क्या होता है, पेट में दर्द हो जाता है, हाँ पेट में दर्द, ठीक है, वॉमिटिंग, ठीक है, और जलन होना, ठीक है। फिर क्या करते हैं, ये हमारा फर्नीचर भी, जैसे फर्नीचर क्या बोले, लकड़ी खराब करना, ठीक है, लकड़ी पे ये आ जाता है जब फंगस कभी, तो लकड़ी खराब कर देता है, ठीक है। अगर हम बात अपनी बॉडी की करते हैं तो क्या करता है ये, स्किन पे क्या करता है, इचिंग करता है, ठीक है, इचिंग यानी कि खुजली कर देता है, है ना, फंगल इन्फेक्शन हो जाता है ना शरीर के ऊपर, हाँ, तो ये क्या है, इसका नेगेटिव पार्ट है। इसके साथ साथ इसका एक और भी है कि भाई जो फूड की बात करें, अगर हम खाने की बात करें तो जहरीले मशरूम होते हैं, जहरीले मशरूम, ठीक है, जहरीले मशरूम होते हैं, ठीक है, उनसे खाने से भी क्या होगा, फूड पॉइजनिंग हो जाती है। और कभी-कभी इतने ज्यादा मतलब हार्मफुल होते हैं कि डेथ हो जाती है किसी पर्टिकुलर पर्सन की, ठीक है। तो ये क्या दो चीजें हो गई भाई, ये लाभकारी गुण हो गए, ये हानिकारक गुण हो गए। तो ये हमारे फंगी के बारे में था। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं अभी, ठीक है, ओके। चलो देख लेते हैं कि ये क्या कहना चाह रहा है हमसे। ये हमको बोल रहा है कि भाई परपोषी जीवों में फंजाई यानी कवक का जीव जगत में विशेष अद्भुत यानी कि अमेजिंग प्लेस है इसकी, because इसके पॉजिटिव भी बहुत है, इसके जो रिस्पॉन्स है पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है, पर नेगेटिव कम है और पॉजिटिव ज्यादा है, है ना।
इनकी आकारिकी तथा वास स्थानों में बहुत भिन्नता होती है, मतलब इनके शेप में, जैसे इनकी शेप है ना उसके हिसाब से जो इनका आवास स्थान है वो बहुत ज्यादा अलग-अलग है। हम्म, ये कहाँ मिलते हैं अपने को? नम रोटी पे मिल जाते हैं, ठीक है। जो रोटी क्या होती है, सीलन वाली आ जाती है। सड़े हुए फलों में मिल जाते हैं, जो फल सड़ जाते हैं ना, हाँ, उनके ऊपर आप देख सकते हो। अच्छा पता है एक चीज और, जो कपड़े होते हैं ना सीलन वाले कपड़े, देखा है कभी-कभी कपड़ों के ऊपर भी फंगस लग जाती है, देखा है आप लोगों ने? अगर देखा होगा कि किसी के घर में सीलन आ रही है ना, उस सीलन जो आती है तो वहां जो किताबें रखी होती हैं, वहां जो कपड़े रखे होते हैं, उनके ऊपर भी फंगस लग जाती है। कभी गौर से देखना इस चीज को, ठीक है। चलो, सामान्य छत्रक यानी कि मशरूम तथा कुकुरमुता, जिसे क्या कहते हैं, टोड स्टूल भी फंजाई होता है। मश-, मैंने अभी क्या बोला था, भोजन में हम मशरूम लेते हैं, है ना। मशरूम क्या होता है, फंजाई होता है, ठीक है। सरसों की पत्तियों पर स्थित सफेद धब्बे परजीवी फंजाई के कारण होते हैं, ठीक है। कुछ एक कोशिकीय फंजाई होते हैं जैसे कि ईस्ट, जिसका मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था, जो किसमें यूज होता है, फर्मेंटेशन में यूज होता है, ठीक है, और बेकरी में यूज होता है, ठीक है। रोटी तथा बियर, दोनों एग्जाम्पल दिए थे मैंने आपको, बनाने के लिए किया जाता है। ये दोनों, ये इन चीजों के बारे में मैं ऑलरेडी पिछली स्लाइड के ऊपर आपको सब कुछ बता चुकी हूँ, ठीक है ना, बिल्कुल। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, ये देखो ब्रेड के ऊपर क्या हो रहा है, देखो यहाँ पे ये क्या है, ये फंगी लग गई है। ब्रेड क्या होता है, बहुत दिन तक बाहर रखा रह जाता है, है ना। देखा आप लोगों ने अपने घरों में? हाँ बताओ, देखा कभी ब्रेड रखी रह जाती है, रोटी रखी रह जाती है, तो ऐसे ग्रीन ग्रीन से पैचेस बन जाते हैं उसके ऊपर। अच्छा एक चीज और मुझे नहीं पता आपको पता होगी या नहीं पता होगी, जो मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। अगर ये एक ब्रेड के ऊपर लगता है ना, तो इसका मतलब ये है कि ऊपर से लेके नीचे तक पूरा ब्रेड खराब हो चुका है, क्योंकि ये अपनी कॉलोनी जो है ना बहुत जल्दी फैलाते हैं। हम्म, इनकी अगर, अगर देखो ये क्या है, ये ब्रेड का पैकेट है, ठीक है, ये स्लाइसेस है सारी। अगर ये यहाँ पर लग गई है ना कवक इन दोनों में, हाँ, तो इसका मतलब ये है कि भाई इसकी कॉलोनी यहाँ पे भी फैल गई है और यहाँ पे भी फैल चुकी है, तो वो पूरा ब्रेड बेकार है। ऐसा मत सोचना कि दो में लगी तो दो फेंक दूं, नहीं, ये पूरा ब्रेड आपको फेंकना पड़ेगा। इस चीज को याद रखना, ये अपनी कॉलोनी को बहुत जल्दी क्या करते हैं, बढ़ा लेते हैं, ठीक है। भले चाहे यहाँ आपको दिखाई नहीं देगा, लेकिन अगर आप माइक्रोस्कोप में देखोगे तो आपको कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ जरूर मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखना, नेक्स्ट टाइम अगर घर में जो है ये ब्रेड खराब हो जाता है, एक भी पीस खराब होता है, तो पूरा ब्रेड फेंक देना, मत खाना उसे, ठीक है। हम्म, चलो ये ब्रेड का हो गया एग्जाम्पल। फिर यहाँ पे देखो ये ईस्ट है, ठीक है, ये ईस्ट है। अच्छा जैसे डोसे, डोसा जो बनता है तो देखा है जो, अ, डोसे का बैटर होता है, हाँ, जो डोसे का बैटर होता है उसको भी तो फर्मेंट करते हैं, है ना।
ठीक है, तो वो फर्मेंटेशन ये होता है, ठीक है। देखो इसको चलाने के लिए ना मुझे फिर से क्या करना पड़ेगा, इसको स्टार्ट करना पड़ेगा। देखो इस तरीके से ईस्ट डाला है इसमें हमने, देखो ये उसको उठाएँगे तो देखो ये ऐसा हो जाता है, बेकरीज में यूज होता है ये ईस्ट डाल के, ठीक है। क्लियर है ये? हम्म, जो डोसे का बैटर होता है उसको भी इसी तरीके से करा जाता है, ठीक है ना। इडली का बैटर हो गया, डोसे का बैटर हो गया, जितने भी बैटर होते हैं सबको इस तरीके से बनाया जाता है। चलो फिर नेक्स्ट देखो, हमने सरसों के पत्तों की बात करी थी ना कि क्या होता है, परजीवी जो होते हैं कवक, ये उनके वो ये वो होते हैं, ठीक है। तो ये पत्तों को खराब कर देते हैं। पत्तों के ऊपर भी ना, जरूरी नहीं कि सरसों के पत्ते ही, तो जस्ट एक कॉमन एग्जाम्पल लिया है आपको समझाने के लिए। ऐसे जितने भी पत्ते होंगे जिसके ऊपर आप सफेद सफेद देखोगे ना, समझ जाना कि भैया वहां पे फंगी है। हम्म? चलो आगे बढ़े। यहां तक समझ में आ रहा है ना आप सबको? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? अगर कोई डाउट है तो क्या करना है अपने को, हर बार बोलती हूँ Doubtnut करना है, हम्म, क्योंकि यही मिलेंगे हम आपको, ठीक है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। चलो आ, अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये बोल रहे हैं कि भाई कुछ अन्य फंजाई भी हैं, यानी कि फंजाई मतलब कुछ दूसरे कवक भी हैं जो पेड़ और जानवरों के रोग के कारण भी होते हैं, ठीक है। मतलब जो पेड़ और जानवरों में जो रोग हो रहे हैं वो दूसरे फंजाई की वजह से हो रहे हैं। जैसे कि अभी हमने सरसों के बारे में बात करी है ना, सरसों की पत्ती के ऊपर देखा था ना, हाँ ठीक है। चलो उदाहरण के लिए गेहूं में किट रोग, ठीक है, किसकी वजह से हो रहा है ये? पक्सीनिया, ठीक है, पक्सीनिया ट्रिटिसिना के कारण हो रहा है। अब कुछ फंगल जैसे पेनिसिलियम मोल्ड स्वाभाविक रूप से एंटीबायोटिक पेन, पेनिसिलियम का उत्पादन करता है। हम्म? अब फंगाई क्या है? विश्वव्यापी है, मतलब वर्ल्ड फेमस है, इतनी फेमस पर्सनालिटी है ये कि इसको सब जानते हैं। ये जल, हवा, मिट्टी तथा जंतु एवं पौधों पर पाए जाते हैं, हर जगह मिल जाएंगे ये आपको। अब है इतनी फेमस पर्सनालिटी, क्या कर सकते हैं। हम्म? चलो ये क्या होता है? गर्म तथा नर्म स्थानों पर सरलता से पाए जाते हैं, ठीक है। मैंने सीलन की बात करी थी ना अभी, जहां सीलन होती है वहां क्या होता है, वो नम स्थान होते हैं ना, हम्म ठीक है, वहां मॉइस्चर होता है, है ना। मॉइस्चर का मतलब वहां पानी के जो कण हैं, ठीक है, वो वहां मौजूद हैं, ठीक है, इसलिए वो नम स्थान है और इसीलिए वहां पे फंगस लग जाता है, है ना। चलो आगे बढ़े। हम्म ओके, चलो अब हम कवक की संरचना देखते हैं। हम्म, इसके लिए हम व्हाइट कलर उठाएंगे। तो एग्जाम्पल लेते हैं, चलो ब्रेड के ऊपर, ठीक है। ये क्या है, देखो आपका एक ब्रेड का स्लाइस है। क्या है ये? ब्रेड स्लाइस, ठीक है। इसको हमने दो से चार दिन ऐसे ही छोड़ दिया, दिन इंग्लिश में लिख दिया, समझ जाना, या फिर मैं इसको हिंदी में लिखूं, चलो हिंदी में लिख देते हैं, दो से चार दिन, ठीक है। वो इंग्लिश में टेक्स्ट करते करते आदत हो गई है लिखने की। चलो ये ब्रेड है हमारे पास, ठीक है। इसको हमने दो चार दिन ऐसे ही छोड़ दिया। अब जब इसको दो चार दिन हमने ऐसे ही छोड़ दिया है तो क्या हो जाएगा, आ, ये देखो, अब इसको दूसरे कलर से बना देते हैं, हम्म, ऐसे बनाते हैं, चलो। इसके ऊपर जो फंगस आएगी ना वो कुछ इस तरीके से बनती है, ठीक है। कब देखेंगे इसको हम? इसको हम माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे, ठीक है। कब देखेंगे इसको हम? माइक्रोस्कोप के अंदर देखेंगे, माइक्रोस्कोप के अंदर देखते हैं, ठीक है। माइक्रोस्कोप मतलब सूक्ष्मदर्शी जो होता है उसके अंदर देखेंगे इसको हम, ठीक है। चलो जब इसको देखेंगे तो ये हमको कैसे दिखाई देगा? माइक्रोस्कोप के अंदर ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देगा, करेक्ट। चलो उसके बाद क्या होता है भाई, आ, चलो हम दूसरा कलर उठाते हैं और इसको देखते हैं। ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये जो स्ट्रक्चर है, ये स्ट्रक्चर क्या कहलाता है? कवक तंतु कहलाता है। हम्म, क्या कहलाएगा? हाँ, कवक तंतु। ये एक तंतुनुमा स्ट्रक्चर होता है जिसको हम कवक तंतु बोलते हैं, ठीक है। क्या कहलाया ये? कवक तंतु कहलाया, ठीक है, ओके। उसके बाद कवक तंतु हो गया भाई, ठीक है। अब ये अकेला होगा तो क्या कहलाएगा? कवक तंतु कहलाएगा। लेकिन जब ये समूह में होता है, हम्म, जब ये कवक तंतु समूह में होता है यानी कि ग्रुप में होता है तो क्या कहलाता है ये? माइसीलियम, माइसीलियम, जिसको हम क्या बोलते हैं? कवक जाल, कवक जाल बोलते हैं, ठीक है। ये क्या है? ये सब तंतुनुमा स्ट्रक्चर है ये, ठीक है, तंतुनुमा स्ट्रक्चर है ये, ठीक है, ओके। चलो यहां तक सबको क्लियर। अब आ, चलो अब देखते हैं, यहां तक तो क्लियर हो गया है।
तो नेक्स्ट टाइम कभी भी आप अपने लैब में जाओ ना तो अपनी मैम को जरूर बोलना कि मैम हमको फंगी देखनी है, कवक देखना है, ठीक है। जिसके लिए आप क्या करना, प्रिपरेशन करना कि भाई एक ब्रेड को दो चार दिन एक, अ, मॉइस्चर वाली जगह पे रख देना, फ्रिज में मत रखना बिल्कुल भी, ठीक है। कभी सोचो कि फ्रिज में ऊपर फ्रीजर में रख देते हैं तो उसमें जो है क्या आ जाएगा, फंगी आ जाएगी, बिल्कुल भी नहीं आएगी, वो जम जाएगी उल्टा, ठीक है, ब्रेड जम जाएगी। हम्म, चलो ठीक है। उसके बाद क्या करना है आपको, ब्रेड लेना है, उसको दो चार दिन ऐसे ही छोड़ देना है साइड में रख के। साइड में रख के छोड़ दोगे तो अभी जो मैंने एक ब्रेड का स्ट्रक्चर दिखाया था ना, ग्रीन पैचेस आ रहे थे उसके ऊपर, तो क्या होगा कि इस तरीके से वहां पे वो ग्रीन पैचेस आपको दिखाई देंगे। लैब में ले जाना, लैब में ले जाके माइक्रोस्कोप के नीचे देखना, ठीक है, तो आपको वो स्ट्रक्चर नजर आ जाएगा। हम्म, चलो ओके, तो ये था यहाँ पे। अच्छा, हम ये भी कर सकते हैं कि भाई दो टाइप के होते हैं, एक तो पट्टीय होते हैं, एक सतत पट्टीय होते हैं, ठीक है। तो जो अगर हम पहले की बात करते हैं तो एक तो इस तरीके से, अगर मैं इसका एक पोर्शन ये वाला उठा लूं अगर, ठीक है, ये वाला पोर्शन मैं उठा लूं तो ये कैसा दिखाई देगा मुझे, इसके जो केंद्रक हैं वो ऐसे एक बहुत ही प्यारी सीधी सी लाइन में मौजूद होंगे, बिल्कुल लाइन खराब नहीं करेंगे, ठीक है। ये क्या है, इसके केंद्रक है, केंद्रक, ठीक है। इनको क्या बोलेंगे, एसेप्टेट, ठीक है, हाइफी, ठीक है। ये जो कवक तंतु होता है ये क्या कहलाता है, हाइफी कहलाता है, हाइफी, हम्म, हाइफी, ठीक है। क्या कहलाएगा ये कवक तंतु, हाइफी कहलाता है, करेक्ट। चलो अब इसको क्या बोलेंगे हम, केंद्रक, जिसको जहां पे लाइन से मौजूद होंगे केंद्रक उसको क्या बोलेंगे हम, एसेप्टेट हाइफी, ठीक है। और वहीं पे अगर मैं इस दूसरे वाले को उठा लेती हूँ, चलो दूसरे का एग्जाम्पल ले लेती हूँ, सपोज करो इसको लिया और ये कैसे मौजूद है, इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से मौजूद है, ठीक। क्या मतलब कि इनके बीच में एक लाइन इस तरीके से मौजूद है, पट्टी नुमा, ठीक है। तो इनको क्या बोलेंगे हम, सेप्टेट, सेप्टेट हाइफी, ठीक है, पट्टीय कवक तंतु, ठीक है। चलो ये हो गया अपना, आगे बढ़े अभी यहां तक क्लियर सबको, हम्म, ब्रेड के बारे में ऐसा स्ट्रक्चर है इसका। हम्म, चलो फंजाई तंतुमयी है, मैंने अभी क्या बताया आपको, फंजाई क्या है, तंतुमयी है, ठीक है, तंतुनुमा वहां पे संरचनाएं हैं, स्ट्रक्चर है। लेकिन ईस्ट जो एक कोशिकीय है इसका अपवाद है, ठीक है, ओके। ये क्या है, लंबी पतले धागे की तरह संरचना होती है जिन्हें कवक तंतु कहते हैं। अभी बताया था मैंने, कवक तंतु है ना।
हम्म, कवक तंतु के जाल को कवक जाल कहा जाता है। कवक जाल यानी कि माइसीलियम। हम्म, कुछ कवक तंतु सतत नलिकाकार होते हैं, बताया था मैंने अभी। हम्म, बहुकेंद्रित कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म से भरे होते हैं, जिनमें संकोशिकी कोशिकी कवक तंतु जिन्हें कहते हैं, ठीक है। अन्य कवक तंतुओं में पट्टिए होते हैं, ठीक। इसकी कोशिका भित्ति काइटिन से बनी हुई होती है, यानी कि जो इसकी सेल वॉल होती है वो किससे बनी हुई है? हमारे काइटिन से बनी हुई है, ठीक है। चलो आगे बढ़े। चलो अब कवक में पोषण देखते हैं हम, ठीक है। तो कवक में अगर पोषण की बात करते हैं तो सबसे पहले क्या आता है हमारा? सेप्रोफाइट आता है, ठीक है। सबसे पहले क्या आ गया हमारा? सेप्रोफाइट, ठीक है। ये आया जी हमारा सेप्रोफाइट, करेक्ट। फिर क्या आएगा हमारा? हम्म, फिर आएगा हमारा पैरासिटिक, ठीक है। फिर आ गया हमारा पैरासिटिक आ गया, ठीक है। उसके बाद क्या आया हमारे पास? सिम्बायोटिक, ठीक है, सिम्बायोटिक, करेक्ट, बिल्कुल यही होता है, ठीक है। अब पैरासिटिक क्या होता है? परजीवी, परजीव, ठीक है। पैरासिटिक क्या हो गया? परजीव। और सिम्बायोटिक क्या हो गया? सहजीवी, ठीक है। हम्म, चलो अब सबसे पहले हम बात करते हैं अपने सेप्रोफाइट की, ठीक है, इसकी बात करते हैं। तो यहां पर ये क्या होते हैं? यहां पर परपोषण होता है, ठीक है। यहां क्या हुआ जी? परपोषण हुआ, ठीक है। इसका मतलब है कि यहां पर क्या होता है? मृत, मृत और सड़ने वाले पदार्थ, वाले पदार्थ, ठीक है। जैसे कि आ, जैसे कि क्या हो सकते हैं, कलर दूसरा चेंज कर देते हैं, जैसे कि हो गया अपने रोटी, हाँ रोटी दिख रहा है एग्जाम्पल, रोटी गलत लिखा गया, बोलोगे मैम इतना जल्दी में होती है कि गलत लिख देती है। रोटी हो गया जी, फल हो गए, हाँ रोटी, फल, सब्जियां, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, इसके एग्जाम्पल है, हाँ। हम्म, अब इस तरीके से ये जो है मृत और सड़ने वाले पदार्थों के ऊपर ये बहुत आसानी से मिल जाते हैं। एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं इसका हम? इसका एग्जाम्पल है ठीक है, राइजोपस इसका एग्जाम्पल है। करेक्ट, बिल्कुल बहुत सिंपल सी लाइन थी, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई होगी। हाँ चलो अब पैरासिटिक की बात करते हैं। तो पैरासिटिक का जो पोषण होता है, ठीक है, अगर हम यहाँ पोषण की बात करते हैं, ठीक है, इसके पोषण को देखते हैं तो जीवित पौधों और जानवर, जीवित पौधों और जानवर से, ठीक है, जीवित पौधों और जानवरों से यहाँ पर क्या है, मतलब एक परजीवी क्या हो गया कि पर जीव जो दूसरों के ऊपर रह रहे हैं, ठीक है, तो ये क्या करते हैं, ये जीवित पौधों या जानवरों से अपना पोषण प्राप्त करते हैं उनके ऊपर रह के, मतलब पर मतलब दूसरा जीव, मतलब जीव दूसरे जीव के ऊपर रहेंगे और मस्त उनसे फ्री में खाना पीना सब वहां से मस्त तरीके से लेंगे, ठीक है, ओके। ये क्या करते हैं, मेजबान को नुकसान पहुंचा सकते हैं कभी-कभी, है ना, जो मेजबान होता है, मेजबान को नुकसान, ठीक है, और नुकसान पहुंचा सकते हैं कभी-कभी, और कभी-कभी इतना ज्यादा नुकसान पहुंचा देते हैं कि मेजबान जो होता है यानी होस्ट जो होता है उसकी डेथ हो जाती है। सही है, हम्म, चलो आ, ये प्रकृति में क्या होते हैं, रोगजनक होते हैं, रोगजनक, ठीक है, ये क्या होते हैं, रोगजनक होते हैं, रोग पैदा करते हैं ये, ठीक है। चलो अब आते हैं सिम्बायोटिक के ऊपर भाई। तो सिम्बायोटिक में क्या होगा, सिम्बायोटिक की बात करते हैं ना, तो ये कुछ पोषण के लिए, कुछ क्या करते हैं, पोषण के लिए क्या करते हैं, पौधों, हाँ, कुछ पोषण के लिए क्या करेंगे, पौधों से सहजीवी रूप में, सहजीवी रूप में जुड़े रहते हैं, जुड़े रहते हैं, ठीक है। जैसे जब एग्जाम्पल देखो, बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, जैसे शैवाल के साथ, शैवाल के साथ कवक, शैवाल के साथ जब कवक होता है तो वो क्या बनाता है, शैवाल के साथ जब कवक होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यहाँ मैं इसको देखो स्टार बना देती हूँ, ठीक है, तो एक नंबर में आ सकता है कि भाई शैवाल के साथ कवक मिलकर क्या बनाता है, हाँ ठीक है, क्या बनाता है, तो क्या बनाता है ये, लाइकन, ठीक है, लाइकेन बनाता है ये, ठीक है, शैवाल के साथ मिलकर क्या बना रहा है ये, लाइकेन बना रहा है, ठीक है। और हम इसमें कह सकते हैं जो उच्च पौधों में जो होते हैं ना, उच्च पौधों से जो सहजीवी होते हैं, उच्च, अरे पौधों से जो सहजीवी होते हैं, ठीक है, जो सहजीवी रूप से जुड़े हुए होते हैं उच्च पौधों में, ठीक है, वो माइको, माइकोराइजा बनाते हैं। क्या बना रहे हैं वो, माइकोराइजा बना रहे हैं, ठीक है। तो ये समझो पोषण के लिए ये पौधों से सहजीवी रूप से जुड़े रहते हैं। और इसका कॉमन एग्जाम्पल है कि भाई शैवाल के साथ कवक जब जुड़ता है तो वो लाइकेन बनाता है। और जब ये उच्च पौधों यानी कि जो हायर प्लांट्स होते हैं उनके साथ सहजीवी की तरह रहते हैं तो क्या बनाते हैं, माइकोराइजा बनाते हैं, ठीक है। हम्म, चलो ओके, यहाँ तक सबको क्लियर कि इनका जो कवक में पोषण कैसे होता है, ये तीन तरीकों से होता है। हम्म, चलो अब आते हैं इसके वर्गीकरण के ऊपर। तो भाई अगर हम इसके वर्गीकरण की बात करते हैं तो ओके, कैसे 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 एस, अरे यार ग्रीन कलर है ये। सबसे पहले क्या आएगा यहाँ पे, फाइकोमाइसिटीज, फाइकोमाइसिटीज, ठीक है, पहला तो ये हो गया अपना। दूसरा क्या आएगा, एस्कोमाइसिटीज, हाँ एस्कोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, ठीक है, ये हो गया अपना दूसरा, ठीक है। उसके बाद तीसरा आता है, तीसरा क्या आ गया, बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक है, बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक है। उसके बाद एक और आता है जिसको हम बोलते हैं ड्यूटीरोमाइसिटीज, ठीक है, ओके।
तो ये हमारा क्या है, वर्गीकरण है, किसका, कवक जगत का। तो वे चार जग, चार पार्ट्स में इसको डिवाइड करते हैं। चलो थोड़ा थोड़ा सा ना इन चारों के बारे में थोड़ा थोड़ा सा आगे चल के पढ़ लेते हैं, ठीक है, ज्यादा नहीं पढ़ेंगे, थोड़ा सा पढ़ेंगे। मुझे पता है ये पूरा जो है ना क्या है, थ्योरी चैप्टर है, आपको थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा, है ना, कि मैम कितनी जल्दी जल्दी पढ़ा रही हैं, बोरिंग हो रहा है बिल्कुल। पर क्या करें बच्चा, समझना तो पड़ेगा ना अपने को। हाँ, नहीं समझोगे तो कैसे काम चलेगा बताओ। हम्म, ऐसे बातें करने से थोड़ी कुछ होता है। हम्म, बातें करोगे तो NEET के एग्जाम की तैयारी कैसे करोगे? आप सब लोग क्यों आए हो यहाँ पे, पढ़ने के लिए आए हो ना, एग्जाम की तैयारी करने के लिए आए हो ना, हम्म, या चैटिंग के लिए आए हो? चैटिंग करो, पढ़ाई की चैटिंग करो, हाँ ठीक है। चलो आगे बढ़े। चलो सबसे पहले हम फाइकोमाइसिटीज को देखते हैं। ओके, तो भाई ये इसका आवास क्या होता है, देखो आवास देखो। इस वर्ग के कवक जलीय आवासों, सड़ी गली लकड़ियों, नम तथा शीलन वाले स्थानों अथवा पौधों पर अविकल्पी परजीवी के रूप में पाए जाते हैं। ये सब मैंने ऑलरेडी बताया है, ठीक है। जो सड़ी गली, सड़ी गली जो लकड़ी होती है, है ना, है ना, और सीलन देखो, सीलन वाले जो स्थान होते हैं, हाँ, और पौधों पर भी पाए जाते हैं, बताया था ना। हम्म, इनका कवक जाल पर रहित तथा बहुकेंद्रीय होता है, ये भी बताया था मैंने, उसमें बहुत सारे केंद्रक मौजूद होते हैं। हम्म, अलैंगिक जनन चल बीजाणु या अचल बीजाणु द्वारा होता है, ठीक है। ओके, दो युग्मकों के संलयन से युग्मणु बनते हैं, ठीक है। हम्म, जिसका एग्जाम्पल क्या है, म्यूकर, राइजोपस और एल्ब्यूगो, ठीक है, ये इसका एग्जाम्पल है। तो चलो देख लेते हैं कैसा है ये। आह, है ना कितना सुंदर, हाँ देखो ये ब्रेड क्या है, सड़ गया है, हाँ, और इसके ऊपर क्या बन गया है देखो, ये फंगस। ये जो ग्रीन ग्रीन कॉलोनी नजर आती है ना आपको, ऐसी ही नजर आएगी बिल्कुल अगर माइक्रोस्कोप में देखोगे तो, समझे। स्पोर है देखो, ये स्पोर है इसके, जब ये फट जाता है तो स्पोर क्या करते हैं, हवा में चले जाते हैं ये, ठीक है। ये राइजॉइड है जो इसकी जड़ में पाया जाता है। चलो आगे बढ़े, अब देखते हैं हम एस्कोमाइसिटीज, ठीक है। तो एस्कोमाइसिटीज इन्हें क्या कहते हैं, थैली कवक कहते हैं, ठीक है। अधिकांश सदस्य स्थलीय किंतु कुछ सदस्य जलीय भी होते हैं। इसमें क्या होता है कि कुछ क्या होते हैं, स्थल पे पाए जाते हैं और कुछ जल में भी पाए जाते हैं, ठीक। मृतोपजीवी, अपघटक, परजीवी अथवा इमलरागी होते हैं। हम्म? ईस्ट को छोड़कर सभी सदस्य बहुकोशिकीय जाल बनाते हैं। ईस्ट नहीं बनाता बस जाल कोई सा भी, बाकी जितने भी कवक हैं वो सब जाल बनाते हैं, कवक जाल जो होता है जिसको कहा, ठीक है।
इनका कवक जाल षटयुक्त होता है, ठीक है। इनमें कायिक जनन होता है, अलैंगिक जनन होता है और लैंगिक जनन होता है, तीनों तरीके से होते हैं इनमें। हम्म? ये देखो, ये है एस्कोमाइसिटीज फैमिली, कितने सारे अलग अलग तरीके के देखो, है ना। किसमें आते हैं ये? फाइलम एस्कोमाइकोटा में आते हैं, जो कि हम पढ़ेंगे आगे चल के, प्लांट किंगडम में पढ़ेंगे, टेंशन की कोई बात नहीं है। हुँ? चलो आगे बढ़ते हैं। कोशिका भित्ति इनकी काइटिन से बनी हुई होती है, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बिल्कुल बता दिया था। अलैंगिक जनन ओलेमाइडोस्पोर, कोनिडिया या आइडिया द्वारा होता है, ठीक। लैंगिक जनन युग्मक धनियों के संपर्क द्वारा होता है। जब लैंगिक जनन कब होंगे? जब युग्मक बनेंगे, ऑब्वियस सी बात है। जब युग्मक नहीं होंगे तो अलैंगिक जनन बन जाएगा। कोशिका जनन में क्या होता है कि दो कोशिका जब पास आती है तो उनके अंदर का क्या होता है, जो मटेरियल होता है, जेनेटिक मटेरियल, ठीक है, अनुवांशिक मटेरियल जो होता है वो क्या होता है, एक्सचेंज हो जाता है। हुँ? इनका फलनकार एस्कस कहलाता है, जिसमें एस्कोस्पोर बनते हैं, ठीक है। उदाहरण ईस्ट, पेनिसिलियम, न्यूरोस्पोरा और एस्परजिलस, ये सब बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, आपने बहुत आसानी से सुने होंगे। ईस्ट के बारे में तो अभी हमने स्टार्टिंग में ही बात करी थी, पेनिसिलियम के बारे में भी बात करी थी, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है बेसिडियोमाइसिटीज, ठीक है। इस वर्ग के कवक में, कवक मिट्टी में, लट्ठों पर तथा वृक्ष के ठुंटों पर सजीवों में परजीवी के रूप में पाए जाते हैं, लकड़ी के ऊपर जो पाए जाते हैं, ठीक है। वो कायिक जाल शाखित तथा परयुक्त होता है, ठीक। शाखित मतलब ब्रांचेस होती हैं उसकी बहुत सारी। कायिक जनन खंडन विधि द्वारा होता है। हम्म? अलैंगिक जनन प्राय नहीं होता है यहाँ पर, ठीक है। लैंगिक अंग इनमें नहीं होता है, परंतु दो कायिक कोशिकाओं का संलयन होता है। मैंने अभी क्या बताया था आपको कि दो कोशिकाएं होती हैं, उनके अंदर का जेनेटिक मटेरियल क्या होता है, एक्सचेंज हो जाता है। कैसे? एक कोशिका ये रही, एक कोशिका ये रही, इनका जो जेनेटिक मटेरियल है, ठीक है, वो क्या होगा, एक्सचेंज हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और ये क्या हो जाएगी फिर, दूसरी कोशिका बन जाएगी, करेक्ट, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। बेसिडियम फलनकाय में लगे रहते हैं, जिसे बेसिडियम कॉर्प कहते हैं। हम्म इसका एग्जाम्पल क्या है? एगोरिकम, ऑस्टिलेगो और पक्सीनिया। पक्सीनिया के इसका कॉमन एग्जाम्पल बताया था मैंने, ये गेहूं में होता है, है ना, किट्ट रोग, याद आ गया। हम्म ये देखो, ये इस तरीके से इसका एग्जाम्पल है, ठीक है। चलो आगे बढ़े।
लास्ट आता है हमारा ड्यूट्री, ड्यूटेरोमाइसिटीज, ठीक है, ड्यूटेरोमाइसिटीज। तो भाई इन्हें प्राय अपूर्ण कवक भी कहते हैं, मतलब ये इनकम्प्लीट फंगी होती है। इन कवकों में केवल कायिक प्रवस्था ही आती है बस, ठीक है। इस वर्ग के सदस्य केवल अलैंगिक कोनिडिया बीजाणुओं द्वारा जनन करते हैं, सिर्फ और सिर्फ अलैंगिक होता है। इनका कवक जाल शाखित व पट्टी युक्त होता है, ठीक है। मृतोपजीवी या परजीवी होते हैं, लेकिन अधिकांश सदस्य अपशिष्ट के अपघटक होते हैं। हम्म, चलो आओ इनसे मिल लेते हैं। ये ऐसे होते हैं, देखो ड्यूट्रोमाइसिटीज, ठीक है। दिखने में तो कितना फूलों का गुच्छा लग रहा है ना, जैसे हम किसी को बुके दे देते हैं कि खूब सारे फूल लगे हुए हैं, दिखने में कितने खूबसूरत है, लेकिन भाई बहुत खतरनाक होते हैं ये, ठीक है। चलो, ये खनिजों के चक्रण में सहायक होते हैं। जो खनिज होते हैं ना, उसकी जो साइकिलिंग होती है, हम्म, मिनरल्स की, उसमें ये क्या होते हैं, यूजफुल होते हैं। एग्जाम्पल है अल्टरनिया, कॉलिट्रो, कॉलिटोट्राइकम, कॉलिटोट्राइकम और ट्राइकोडर्मा, ये इसका एग्जाम्पल है। और लास्टली देखो ये खूबसूरत सा चीज है ना, पता है नेचर ना बहुत खूबसूरत है बच्चों, बहुत खूबसूरत है। नेचर की एक एक चीज ना बहुत प्यारी है। अगर आप उस चीज को देखोगे समझोगे ना, तो आपको खुद ये चीज महसूस होगी कि छोटी से छोटी चीज लेके बड़ी से बड़ी चीज, या फिर जो चीजें हमको नहीं दिखाई दे रही हैं उनसे लेकर जो चीजें हमको दिखाई दे रही हैं उन तक, बहुत खूबसूरत है। Biology पढ़ने का एक यही फायदा है कि इन खूबसूरत चीजों को आप महसूस कर सकते हो, देख सकते हो। हम्म, चाहे वो प्यारा छोटा सा पैरामीशियम हो, अमीबा हो, हाँ, जो कि एक कोशिकीय जीव है, उनसे लेके अगर हम हाथी को देखें जो बहुकोशिकीय है, हाँ, हम मनुष्य हैं, सब अमेजिंग है। तो Biology पढ़ो और इस अपने सराउंडिंग्स को एंजॉय करो, इतनी सारी अमेजिंग चीजें देख के, ठीक है। यहाँ पर देखो धीरे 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 ग्रीन पैचेस नजर आ रहे हैं, है ना। ये जो ग्रीन पैचेस नजर आ रहे हैं ये क्या है? हाँ, क्या है ये ग्रीन पैचेस? ये किसका कंट्रीब्यूशन है कि हमको यहाँ पर ये अर्थ ग्रीन कलर की दिखाई दे रही है? फटाफट से कमेंट्स में बताइए, हम्म, देखते हैं कौन पहले बताता है। तो ये जो आपको ग्रीन कलर यहाँ दिख रहा है वो किसकी वजह से दिख रहा है? प्लांट किंगडम की वजह से दिख रहा है, पादप जगत की वजह से दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि हमारे प्लांट्स क्या होते हैं? हरे होते हैं, राइट। तो ये जो हरा पोर्शन है जहां भी देखोगे ना, ये प्लांट्स की वजह से है और इसीलिए इसको प्लांटी किंगडम भी कहा जाता है। हम्म, ओके। फिर यहाँ जहाँ यहाँ आप इस तरीके से ये देख रहे हो ना, ये क्या है? ये भूमि है, खाली जगह जहाँ पे रहा जाता है, ठीक है। और ये नीला रंग तो आपको पता है कि हमारी पृथ्वी क्यों नीली दिखती है भाई, पानी की वजह से दिखती है। हरी क्यों दिखती है?
क्यों? अरे अभी बताया ना, प्लांट्स की वजह से, हमारे प्लांट किंगडम की वजह से दिखती है, ठीक है। तो इस चैप्टर में क्या करेंगे हम, इस चैप्टर में बहुत सारी चीजें लर्न करेंगे, अमेजिंग चीजें लर्न करेंगे, ठीक है। इस चैप्टर से मतलब इसमें, ठीक है, क्योंकि आगे चल के चैप्टर क्या है, प्लांट किंगडम एक प्रॉपर चैप्टर बन के आ जाएगा ना, animal kingdom एक प्रॉपर चैप्टर है, है ना। तो ज्यादा ब्रीफ में हम इन्हीं चैप्टर से पढ़ेंगे। अभी सिर्फ एक ओवरव्यू लेते हैं कि अच्छा ये प्लांट किंगडम होता है, ये animal kingdom है, ठीक है। हम्म, चलो फिर यहाँ पे बहुत कुछ इंटरेस्टिंग देखते हैं आज हम इस छोटे से ओवरव्यू में, ठीक है। किसमें? प्लांट किंगडम में देखते हैं, ठीक है, यानी कि पादप जगत में देखेंगे। तो फिर स्टार्ट करने से पहले एक आउटलाइन ले लेते हैं। हम्म, हमारे रिसर्चर्स जो थे, हमारे रिसर्चर्स, ठीक है, हमारे रिसर्चर्स के हिसाब से क्या था, हाँ, उनके हिसाब से फंगी, मोनेरा और protista, fungi, monera and protista, ठीक है, ये सब किसमें आ रहे थे? हाँ, ये सब प्लांट किंगडम का पार्ट था। उनके हिसाब से ये सब प्लांट किंगडम का पार्ट था, प्लांट किंगडम, ठीक है, प्लांट किंगडम का पार्ट था। लेकिन वहाँ पर एक ट्विस्ट आ गया अचानक से। कैसा ट्विस्ट आ गया जी? वहाँ पर हमारे एक हीरो हुआ करते थे जिनका नाम था मिस्टर आर एच विटेकर, हमारे मिस्टर हीरो, ठीक है, ये कौन थे? हमारे हीरो थे मिस्टर आर एच विटेकर साहब थे, जिन्होंने बोला कि नहीं भाई, ये जो है प्लांट किंगडम ये एक अलग किंगडम है, इन सबसे अलग, ये अलग किंगडम है। हम्म, तो इन्होंने क्या किया, इस प्लांट किंगडम को अलग किंगडम का नाम दे दिया, ठीक है, ओके। अब एक और चीज, आप सभी ने साइनोबैक्टीरिया का नाम तो सुना है ना? हम्म, साइनोबैक्टीरिया सुना है इसका नाम? क्या है ये साइनोबैक्टीरिया, बताइए? हाँ, ये क्या है? ब्लू ग्रीन एल्गी। इसको हम ब्लू ग्रीन एल्गी के नाम से जानते हैं, राइट, इसी नाम से जानते हैं। हाँ, नील हरित शैवाल, यही तो कहते हैं हम। हम्म, लेकिन एक्चुअली में क्या आप मुझे बता सकते हो कि ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी है, मतलब हमारे साइनोबैक्टीरिया साहब हैं, ये क्या एक वास्तविक यानी एक्चुअली एक एल्गी है? हम्म, बताइए जल्दी से कमेंट में बताइए, है या नहीं है, बोलिए। तो बच्चा पार्टी, एक बड़े ही शब्दों में मैं, बड़े ही अच्छे शब्दों में मैं आपसे कहूंगी, ये जो ब्लू ग्रीन एल्गी है ये एल्गी नहीं है। मेरा बहुत बड़ा नो है यहाँ पर, ये एल्गी नहीं है, ठीक है। ये जो पानी में रहने वाले बैक्टीरिया होते हैं कुछ, ठीक है, ये क्या होता है, ये साइनोबैक्टीरिया एक्चुअली में बैक्टीरिया है, ठीक है, बैक्टीरिया है ये जो कहाँ रहता है, वाटर में रहता है, ठीक है, कहाँ रहता है, वाटर में रहता है। और ये क्या है, स्वपोषी है, स्वपोषी यानी कि ऑटोट्रॉपिक है, ये अपना खाना खुद बनाता है और इसी वजह से इसको क्या बोला गया है, एल्गी बोला गया है कि भैया पानी में है और खाना खुद बना रहा है तो ये एल्गी है, ठीक है। लेकिन एक्चुअली में ये क्या है, बैक्टीरिया है, इसका एल्गी से कोई भी मतलब नहीं है, कहीं दूर दूर तक कोई रिश्तेदारी नहीं है इन दोनों की, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। हम्म, तो बच्चे पार्टी हमने क्या बात करी यहाँ पर कि जो साइनोबैक्टीरिया है ये नहीं है मेंबर एल्गी का, ठीक है। लेकिन अब सोचने वाली बात ये है कि जब ये इसका मेंबर नहीं है तो एक्चुअली में इसके मेंबर्स कौन है, बताइए कौन है इसके मेंबर्स? हाँ चलो वो भी देख लेते हैं। तो हमारे पास इसके मेंबर्स कौन कौन से हैं, एक लिस्ट बना लेते हैं फटाफट से, आ जाओ चलो। तो लिस्ट में सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, शैवाल। हाँ चलो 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 चलो, सबसे पहले हमारे पास आ गया शैवाल, ठीक है, एल्गी, ठीक है, एल्गी हो गया, ओके। दूसरा कौन सा आएगा हमारे पास? हम्म, कौन सा है बताओ दूसरा? ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइट, ठीक है, दूसरा ब्रायोफाइट है, ओके। तीसरा कौन सा आ गया हमारे पास? टेरिडो, टेरिडोफाइट, ठीक है। फिर क्या आता है हमारे पास? फिर आते हैं हमारे पास अनावृत बीजी, ठीक है, क्या है हमारे पास? अनावृत बीजी आ गए। फिर क्या आ गए हमारे पास? आवृत बीजी। ठीक है, ओके जी, चलो ये हमारे क्या हो गए? पादप जगत इन सब में डिवाइड होता है। ठीक है, चलो अब देख लेते हैं जो हमारा एल्गी है, एल्गी को क्या बोलते हैं हम? अपना थैलोफाइट्स भी बोलते हैं। ठीक है, इसको क्या बोल सकते हैं? थैलोफाइट्स। ठीक है, हमारे जो ब्रायोफाइटा साहब हैं ये बेचारे ब्रायोफाइटा ही रह जाते हैं। ठीक है, ब्रायोफाइट। ठीक है, टेरिडोफाइट जो है इसको हम टेरिडोफाइट ही बोलते हैं। ठीक है, पर पी से शुरू होता है ये, हाँ, टेरिडोफाइट्स। ठीक है, इसको टी से मत लिख देना, यहाँ पी क्या होता है? साइलेंट होता है। ओके, चलो ठीक है। अब अनावृत बीजी और आवृत बीजी आपको याद है हम क्या होता है? हम्म, चलो बता देते हैं, फिर भी एक एक रिकॉल कर लेते हैं कि अच्छा ठीक है ये चीजें क्या होती हैं। तो ये जो अनावृत बीजी होते हैं इनको हम जिम्नोस्पर्म बोलते हैं, जिम्नोस्पर्म्स। ठीक है, इनके बारे में अभी थोड़ी देर में हम लोग सब चर्चा करेंगे। ठीक है, कॉफी विद करण की जगह कॉफी विद मी हो जाएगा। ठीक है, आप सभी के साथ। ठीक है, वहां बैठ के इन सब पे चर्चा करेंगे हम, चाय पे चर्चा। हाँ, और इनको क्या बोलते हैं? एंजियोस्पर्म्स बोलते हैं। ठीक, तो भाई ये फाइव पार्ट्स में डिवाइड हो गया है, शैवाल, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, अनावृत बीजी और आवृत बीजी। हम्म, चलो जी, हमने यहाँ पर ये भी देख लिया है कि ये ये होते हैं। हम्म, आगे बढ़ते हैं। चलो अब देख लेते हैं कि भाई एक्चुअली में ये एल्गी है क्या। सबसे पहले हमारे पास क्या है यहाँ पर? शैवाल यानी कि एल्गी। तो देखते हैं कि ये क्या होता है। तो ये हमसे क्या बोलना चाहता है? ये हमसे बोल रहा है कि शैवाल जो होते हैं ना, ये क्लोरोफिल युक्त होते हैं, सरल होते हैं, स्वपोषी होते हैं और जलीय जीव होते हैं। ठीक है, शैवाल पादप जगत का सबसे सरल जलीय जीव है जो प्रकाश संश्लेषण यानी कि फोटोसिंथेसिस द्वारा भोजन की क्रिया करता है। शैवालों को वर्णक तथा भोजन संग्रह के प्रकार के आधार पर क्लोरी, क्लोरीफाइसी, फियोफाइसी तथा रोडीफाइसी वर्गों में, यानी कि इसको अलग तीन तीन वर्गों में विभाजित किया है। ठीक है, डिवाइड किया है। यहाँ क्या होता है, लैंगिक कोशिकाएं समयुग्मकी, असमयुग्मकी और विषमयुग्मकी हो सकती हैं। ये देखो, ये एल्गी है, है ना, कितनी अजीब सी है ना। हम्म, शैवाल में अलैंगिक जनन विभिन्न प्रकार के बीजाणुओं के द्वारा तथा लैंगिक जनन लैंगिक कोशिकाओं के द्वारा होता है, ठीक है, दो प्रकार से हो रहा है। अच्छा, यहाँ पे कायिक जनन भी होता है, ठीक है, याद रखना आप। चट्टान पर पाए जाने वाले जो शैवाल होते हैं, ठीक है, किसी पत्थर के ऊपर जो हमें शैवाल मिलते हैं उनको लिथोफाइट्स कहा जाता है, याद रखना इस चीज को, ठीक है। तथा बर्फ पर पाए जाने वाले शैवाल को क्रिप्टोफाइट कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। हम्म, चलो ठीक है, आगे बढ़े, देख लो अच्छे से कि भाई ये होता है एल्गी। बहुत कॉमनली आपने देखा होगा नालियों के आसपास में जहां गंदगी होती है ना, वहां ये बहुत आराम से देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अब बात करते हैं इसके लक्षण क्या है, ठीक है। तो भाई सबसे पहले हमने देखा था क्लोरोफिल युक्त होता है ये, ठीक है, इसमें क्या होता है, क्लोरोफिल होता है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या बात करी थी, बहुत सिंपल होते हैं, मतलब सरल होता है ये, ठीक है, सरल हो गया। यहां पर संवहन ऊतक जो होते हैं, ठीक है, संवहन ऊतक यहां पर नहीं होते हैं, संवहन ऊतक रहित होते हैं ये, ठीक है। और ये क्या है, स्व-, स्वपोषी थैलोफाइट है ये, ठीक है। ये क्या होते हैं, स्वपोषी थैलोफाइट होते हैं ये, ठीक है। क्लियर बिल्कुल, ठीक है, क्योंकि ये लाइन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पहले ही, ठीक है। अब इनमें हम क्या कहते हैं कि भाई इनमें क्या होता है, वास्तविक जड़ें होती हैं, वास्तविक जड़ें, ठीक है, तना भी होता है, ठीक है, और पत्तियां भी होती हैं, ठीक है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज कि ये जो एल्गी होती है इसके स्टडी को क्या बोला जाता है, इसके अध्ययन को क्या बोलते हैं हम, हम्म, इसका जो अध्ययन होता है उसको क्या बोलते हैं, बताओ क्या बोलते हैं, जल्दी जल्दी बताओ। शैवाल के, इसका शैवाल का जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है, हम्म, वो कहलाता है एल्गोलॉजी, एल्गोलॉजी या फिर एल्गोलॉजी अथवा फाइकोलॉजी, ठीक है, एल्गोलॉजी या फिर फाइकोलॉजी, ठीक है, इसके अध्ययन को कहते हैं, ठीक है, ठीक है। चलो इसके बाद अगर हम इसके विशिष्ट लक्षणों की बात करते हैं, ठीक है, इसके विशेष लक्षणों की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या हो रहा है, लैंगिक जनन हो रहा है, लैंगिक जनन हो रहा है, ठीक है। तो लैंगिक जनन के बाद क्या होता है, यहाँ पर जो भ्रूण होता है, ठीक है, लैंगिक जनन के बाद यहाँ पर भ्रूण का निर्माण नहीं होता है, ठीक है, निर्माण नहीं होता है। ओके चलो, और हमने वैसे बात कर तो ली है कि भाई इसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, ठीक है। ये क्या होते हैं, मुख्यतः जलीय शैवाल होते हैं, ठीक, हमने कहीं लिखा नहीं ना अभी तक। ये क्या होते हैं, जलीय शैवाल होते हैं, ठीक है। और ये स्वपोषी तो होते हैं कि अपना खाना खुद बनाते हैं, लेकिन कुछ परजीवी भी होते हैं, ठीक है, कुछ परजीवी भी होते हैं, करेक्ट, बिल्कुल, ओके। तो ये सब चीजें क्या थी, इसकी जो कॉमन लक्षण होते हैं, मतलब कॉमन कैरेक्टर्स होते हैं, <laughs> कॉमन लक्षण, कॉमन कैरेक्टर्स जो होते हैं ना, ये वो हैं, ठीक है। बहुत सिंपल चीजों में लिखा है, पॉइंट टू पॉइंट लिखा है, ताकि आप चीजों को समझो कि भैया इसमें क्लोरोफिल होता है, ये सिंपल होते हैं, संवहन ऊतक नहीं होते हैं इसमें, ये स्वपोषी थैलोफाइट होते हैं, ठीक है। इन वास्तविक जड़ें, तना और पत्तियां इसमें मौजूद होती हैं। इसकी पढ़ाई को, मतलब इसके अध्ययन को हम एल-, एल्गोलॉजी या फिर फाइकोलॉजी कहते हैं, ठीक है। लैंगिक जनन होता है जहां पर भ्रूण बनने के, अ, यहाँ जहां पर, अ, क्या बोलते हैं, भ्रूण <laughs> लैंगिक जनन होता है जहां पर, अ, लैंगिक जनन के बाद भ्रूण का निर्माण नहीं होता है। लैंगिक जनन के बाद लिख लो, कभी भूल जाओ, के बाद भ्रूण का निर्माण, ये तो फिल इन द ब्लैंक्स हो गया ना, है, लैंगिक जनन के बाद भ्रूण का निर्माण नहीं होता है, फिल इन द ब्लैंक्स हो गया ना ये। हाँ चलो, ये क्या होता है, जलीय शैवाल होते हैं और और वैसे ये सब स्वपोषी होते हैं जो हमने यहाँ बात करी थी, ठीक है, लेकिन कुछ क्या होते हैं, परजीवी भी होते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े, अब बात करते हैं इसकी संरचना की। अगर संरचना की बात करें तो ये क्या होते हैं, सब एक कोशिकीय होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, एक कोशिकीय, एक कोशिकीय की, एक कोशिकीय की अगर हम बात करते हैं तो इनमें क्या होता है, इनमें एक तो चल होते हैं, ठीक है, चल, और दूसरे क्या होते हैं, अचल होते हैं, ठीक है। चल और अचल, इसमें एक कोशिकीय में दो चीजें आती हैं, ठीक है। चल को क्या बोलते हैं हम, मोटाइल बोलते हैं। अचल को क्या बोलते हैं हम लोग, नॉन मोटाइल बोलते हैं। ये दोनों चीजें किसमें आती हैं, एक कोशिकीय जीवों में आती हैं, ठीक है। या तो वो चल होंगे या अचल होंगे, ठीक है, ओके। अगर हम चल की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, कशाब होता है। यहाँ क्या आ गया, कशाब, ठीक। अब कशाब यहाँ पर है तो इसका मतलब ये गति कर सकते हैं, ठीक है, गति, गति कर सकते हैं, ठीक है, गति कर सकते हैं, इसका मतलब ये चल है, मतलब मोटाइल है। और गति नहीं कर सकते हैं, इसका मतलब यहाँ पे जो कशाब है वो नहीं है, जिसकी वजह से गति क्या होगी, नहीं होगी, है ना। तो इसका मतलब ये अचल है, यानी कि नॉन मोटाइल है। समझ में आ गया? एक कोशिकीय चल होंगे या अचल होंगे। चल होंगे तो उनमें कशाब होगा, जिसकी वजह से वो गति करेंगे, मतलब चलेंगे, मूवमेंट करेंगे। अचल होंगे तो कशाब नहीं होगा, मतलब गति भी नहीं होगी, ठीक है। अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं गति का, तो हमारे पास क्या आता है, हमारे पास आता है क्लिमाइडोमोनस। क्लिमाइडोमोनस इसका एग्जाम्पल है। और इसका एग्जाम्पल क्या हुआ, इसका एग्जाम्पल हमारे पास आया क्लोरेला, ठीक है। तो पहला तो हमारा एक कोशिकीय जीव आ गए। अब अगर हम बात बहुकोशिकीय जीवों की करते हैं, यहाँ पर, यहाँ पर हम बहुकोशिकीय जीवों की करते हैं दूसरे कि भाई बहुकोशिकीय जीव, ठीक है, इनकी बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ क्या होता है इनमें, यहाँ एक मंडलीय आता है, हाँ मंडलीय, ठीक है, मंडलीय मतलब कॉलोनियल, ठीक है। और दूसरा क्या आ गया, सूत्रवत, ठीक है, मतलब फिलामेंटस।
ठीक है, ये सब चीजें हम लोग आगे जो चैप्टर आएगा अपना पादप जगत, ठीक है, वहां पर बहुत ही डीप में और बहुत अच्छे से वहां पे समझेंगे, इसलिए टेंशन की कोई जरूरत नहीं है। आपकी बुक में बहुत जरा जरा से पॉइंट्स दे रखे हैं, ये सब तो दिए भी नहीं थे ज्यादातर पॉइंट्स जो मैं आपको बता रही हूँ, ताकि जब हम अगले मतलब चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो वहां ये आपको हेल्पफुल रहेगा, बट ओनली तब जब आपको याद रहेगा, रिविजन करोगे तो, और रिविजन नहीं करोगे तो आई एम सॉरी <laughs> कुछ याद नहीं रहेगा, ध्यान नहीं दोगे तो ऐसे ही चैटिंग करते रहोगे तो पढ़ लो, ठीक है। चलो ये क्या हो गया हमारी शैवाल की संरचना एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीवों में हो गई, ठीक है। चलो आगे बढ़े। ओके, यहां पर चलो इनका जनन देख लेते हैं एक बार। हाँ, अगर यहाँ पर हम इनकी जनन की बात करते हैं कि भैया इनमें जनन हो रहा है, यानी कि रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन, ठीक है, तो इनका रिप्रोडक्शन, इनका जनन तीन प्रकार से होता है, ठीक। कौन कौन से तीन प्रकार हो गए? एक तो कायिक जनन आ गया सबसे पहले, ठीक है, कायिक जनन, ठीक। दूसरा क्या आ गया? अलैंगिक जनन आ जाएगा दूसरा, अलैंगिक जनन, ठीक है। और तीसरा क्या आ जाएगा हमारा? लैंगिक जनन आ जाएगा, ठीक है। ये चीजें आ गई, ठीक है। अगर हम कायिक जनन की बात करते हैं तो कायिक जनन में क्या होता है, जो पौधे होते हैं वो छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड हो जाते हैं। यहाँ पे जो पौधे हैं वो क्या हो रहे हैं, छोटे-छोटे टुकड़ों में डिवाइड हो रहे हैं, ठीक है, और क्या कर रहे हैं, जनन कर रहे हैं। हम्म, अब अलैंगिक जनन में क्या हो रहा है, अलैंगिक जनन में क्या होता है, तीन विधियां होती हैं, ठीक है। इन तीन विधियां, विधियों के द्वारा ही क्या होता है, अलैंगिक जनन होता है। कौन सी होती है तीन? एक तो चल बीजाणु हो गई, ठीक है, अचल बीजाणु हो गई, ठीक है, और एंडोस्पोर हो गया, ठीक है। इन तीन चीजों की वजह से इनमें जनन होता है। हम्म, अब अगर हम लैंगिक जनन की बात करते हैं, हम्म, यहाँ क्या हो रहा है, विशेष प्रकार, विशेष प्रकार के युग्मकों के युग्मकों के संयोजन, ठीक है, युग्मकों के संयोजन द्वारा, ठीक है, यहाँ पर लैंगिक जनन होगा, करेक्ट? बिल्कुल। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? नहीं ना? ओके, चलो आगे बढ़े, फिर से एक बार देख लो। कायिक जनन, अलैंगिक जनन और लैंगिक जनन। कायिक में पौधे जो होते हैं, ठीक है, अगर हम पौधे की बात करें, सपोज करो ये एक पौधा है, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है, ये पौधा है, इसमें क्या हो रहा है, इसके जो अलग अलग पार्ट है जब टूट के गिर रहे हैं ना, ठीक है, तो वो हर पार्ट क्या कर रहा है, जनन का काम कर रहा है, ठीक है। अलैंगिक में क्या हो रहा है, ये तीन विधियां होती है, चल, अचल और एंडोस्पोर। चल बीजाणु, अचल बीजाणु और एंडोस्पोर। इससे क्या होता है, अलैंगिक जनन होता है। और लैंगिक जनन में क्या होता है, जो स्पेशल टाइप के युग्मक होते हैं उनके संयोजन से, यानी कि उनके फ्यूजन से क्या हो रहा है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। ये हो गया वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। आप कहो तो मैं लिख देती हूँ ताकि आपको परेशानी ना हो इसको समझने में। ये क्या हो गया, वेजिटेटिव, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन, ठीक है। ये क्या हो गया, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, और ये क्या हो गया, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। क्लियर यहां तक? चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं और इसका वर्गीकरण देख लेते हैं। हम्म, तो अगर हम बात इसके वर्गीकरण की करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, सबसे पहले हमारे पास आता है क्लोरोफाइसी, ठीक है। क्या आ गया हमारे पास, क्लोरोफाइसी, ठीक है, क्लोरोफाइसी आ गया है, ठीक, जिसको हमने क्या बोला, क्लोरोफाइसी, ठीक है, ओके, ठीक है। यहां पर क्या होता है, ये हरे रंग के होते हैं, ये हरे रंग के होते हैं, ठीक, हरा रंग कहाँ पाए जाते हैं, ये जल में पाए जाते हैं, ठीक है। ये हरे रंग के होते हैं और कहाँ पाए जाते हैं, जल में पाए जाते हैं। और क्या होता है इसमें, बताओ जल्दी से, क्लोरोफाइसी में, क्लोरोफाइसी, ठीक है, क्या बोलेंगे इसको इंग्लिश में, क्लोरोफाइसी, ठीक है, इसको स्पेल करना मत भूलना, क्लोरोफाइसी, ठीक है, ओके। चलो ये हरे रंग के हो गए, ये मुख्यतः जल में पाए जाते हैं, एक कोशिकीय होते हैं, एक कोशिकीय, ठीक है, एवं बहुकोशिकीय, बहुकोशिकीय, ठीक है। अब अगर इनके हम भोजन की बात करते हैं तो भोजन क्या होता है यहाँ, स्टार्च के रूप में, स्टार्च के रूप में स्टोर होता है, ठीक है, यहाँ क्या हो रहा है, स्टार्च के रूप में स्टोर हो रहा है खाना यहाँ पे, ठीक। और अगर यहाँ पर हम जनन की बात करते हैं तो जनन कैसा हो रहा है यहाँ पर, अलैंगिक जनन हो रहा है, ठीक है, अलैंगिक जनन हो रहा है यहाँ पर। किससे हो रहा है? हाँ, चल बीजाणु के द्वारा हो रहा है, ठीक है, चल बीजाणु के द्वारा, ठीक है। तो ये हमारा पहला हो गया कि भाई पहला शैवाल का वर्गीकरण क्या है, क्लोरोफाइसीई। दूसरा क्या है इसका बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। हाँ जी बताइए कौन सा है? हाँ, तो सेकंड हमारा आता है फियोफाइसीई, ठीक है। सेकंड क्या है हमारा, फियोफाइसीई, जिसको हम क्या लिखेंगे, फियोफाइसी, ठीक है। और इसको इंग्लिश में क्या लिखेंगे, फायोफाइसीई, ठीक है, फायोफाइसीई, ठीक है, ओके। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर ये क्या होता है, भूरी शैवाल होती है, ठीक है। कौन सी होती है ये, भूरी शैवाल, ठीक है। इनमें क्या होता है, ये क्या होते हैं, ये पीले भूरे, पीले भूरे रंग के होते हैं, ठीक है। और ये ज्यादातर कहाँ पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं समुद्री जल में, ठीक है। कहाँ पाए जा रहे हैं ये, समुद्री जल में। कहाँ पाए जा रहे हैं ये, समुद्री जल में पाए जाते हैं ये, ठीक है। अब इनमें क्या होता है, इनकी जो कोशिका भित्ति होती है, यानी कि जो सेल वॉल होती है इनकी, ठीक है, कोशिका भित्ति, ठीक है, क्या बोलेंगे इसको, सेल वॉल बोलेंगे। किससे बनी हुई होती है इसकी सेल वॉल, सेल्यूलोज से बनी हुई होती है, ठीक है। किससे बनी है, सेल्यूलोज, ठीक है, ओके। अब इनमें जनन कैसा होता है बताओ, ठीक है, इनमें जनन कैसा होता है, लैंगिक जनन होता है इसमें, ठीक है। जनन कैसा होगा यहाँ पर, लैंगिक जनन, ओके, ठीक है। ये हो गया हमारा फियोफाइसी हो गया, ठीक। अब तीसरा कौन सा आता है, फटाफट कमेंट्स में बताओ कि तीसरा कौन सा आएगा। हाँ, तीसरा आता है रोडोफाइसी, ठीक है। पहला, दूसरा, तीसरा रोडोफाइसी, क्या बोलेंगे इसको? रोडोफाइसी। बोलो, रोडोफाइसी, फाइसी ई। हम्म, ओके, रोडोफाइसी। देखो ये चीजें क्या होती है ना, आपको इंग्लिश में भी पता होना चाहिए इन्हें कैसे बोलते हैं, और हिंदी में भी पता होना चाहिए, बिकॉज आगे चल के क्या करना है आपको, ये इंग्लिश टर्म्स को यूज करना है, है ना, इसलिए क्या बोलेंगे इसको, रोडोफाइसी बोलेंगे, ठीक है। तो इस रोडोफाइसी में क्या होता है, हाँ यहाँ पर क्या होता है, ये क्या होता है, लाल शैवाल होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, लाल शैवाल। अब आप बोलोगे मैम होते तो ये लाल शैवाल है और लिखे आपने नीले रंग से है, हाँ इसलिए लिखे हैं। फिर रेड कलर, कुछ बच्चे बोलते हैं कि मैम रेड कलर हमको दिख नहीं रहा है, हम्म, इसलिए मैंने ब्लू से लिख दिया है, ठीक है, ओके। तो यहाँ पर क्या होता है, ये लाल रंग के शैवाल होते हैं, हमने ये बात करी थी, ठीक है, ठीक है। यहाँ पर क्या मौजूद होता है, एक क्या मौजूद होता है यहाँ पर, यहाँ पर होता है फाइको एरिथ्रल रंग मौजूद होता है, रंग का द्रव्य, ठीक है, फाइको एरिथ्रल रंग का द्रव्य मौजूद होता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ये लाल रंग पाया जाता है, ठीक है, इसी रंग की वजह से। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। अब ये क्या होते हैं, ज्यादातर समुद्र में पाए जाते हैं ये, ठीक है, समुद्र में पाए जाते हैं। अब इनमें क्या होता है, इनमें जो पर्ण, जो प, जो क्लोरोफिल होता है, ठीक है, क्या बोलेंगे, पर्णहरित, ठीक है, यानी कि क्लोरोफिल, क्लोरोफिल मौजूद तो होता है, ठीक है, लेकिन क्लोरोफिल ए नहीं होता है, ए नहीं होता है। यहां पर कौन सा क्लोरोफिल मौजूद होता है, क्लोरोफिल बी, ठीक है, यहां पर क्लोरोफिल बी पाया जाता है। करेक्ट, बिल्कुल, कोई डाउट हम्म इन तीनों के बारे में? इन सभी चीजों को हम लोग जो प्रॉपर चैप्टर है ना पादप जगत, वहां पे पढ़ेंगे। हम्म टेंशन की कोई बात नहीं है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करते हैं अब ब्रायोफाइटा के बारे में। हम्म इसके बाद आता है ब्रायोफाइटा, हमने स्टार्टिंग में देखा था ना। हम्म तो ब्रायोफाइटा क्या होते हैं, ये प्राय छोटे होते हैं। क्या होते हैं, प्रायः छोटे पेड़ होते हैं ये, ठीक है, छोटे पेड़ या पौधे, ठीक है, अब इसमें क्या होता है, ये जो ब्रायोफाइटा होते हैं इनमें संवहन ऊतक मौजूद नहीं होते हैं। हम्म, इनमें क्या होता है, संवहन ऊतक नहीं होते हैं, नहीं होते हैं। लेकिन इसमें नर जनन अंग भी होते हैं और मादा जनन अंग भी होते हैं। ठीक है, यहाँ पर नर जननांग भी होते हैं, ठीक है, और यहाँ पर मादा जननांग भी होते हैं। तो जो नर जननांग होता है वो क्या कहलाता है, वही वो होता है पुंधानी। क्या होता है वो, पुंधानी। ठीक है, पुंधानी। और जो मादा संरचना होती है वो क्या होती है, स्त्रीधानी होती है, स्त्रीधानी। ठीक है, अब ये क्या होते हैं, ठीक है, इसका मतलब जब इनमें दो पाए जा रहे हैं अलग-अलग, क्या शरीर पाए जा रहे हैं, जननांग पाए जा रहे हैं, इसका मतलब ये क्या हुए, बहुकोशिकीय हो गए। तो ये क्या होते हैं, बहुकोशिकीय होते हैं, बहुकोशिकीय। ठीक है, और इंपॉर्टेंट चीज कि ये स्थलीय होते हैं, स्थल पे पाए जाते हैं, स्थलीय होते हैं ये। ठीक है, ये नम स्थानों में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं ये, नम स्थानों में। ठीक है, नम भूमि, ठीक है, नम लकड़ी, जो भी नम मतलब मॉइस्चर वाली जगह होंगी ना, ये वहां पाए जाएंगे ब्रायोफाइटा। ठीक है, बिल्कुल। चलो, अगर हम इनके लक्षणों की बात करते हैं, स्पेशल कैरेक्टर्स की बात करते हैं, तो हम क्या देखेंगे कि भाई साहब ये क्या होते हैं, पौधे हरे रंग के होते हैं। क्या होते हैं, हरे रंग के होते हैं। ठीक है, अब हमने क्या बात कर ली भाई कि ये नम और छायादार, नम और छायादार जगह पर पाए जाते हैं, जगह पर पाए जाते हैं। ठीक है, अब अगर इनमें जनन की बात करते हैं, इनमें अगर हम जनन देखते हैं, जनन, ठीक है, जनन की बात देखते हैं तो यहाँ क्या होता है, इनको निषेचन के लिए, निषेचन के लिए जल की जरूरत होती है, जल की आवश्यकता होती है, ठीक है। ब्रायोफाइट्स को क्या होता है, ये जल में ही क्या करते हैं ये ब्रायोफाइट्स, हम्म, निषेचन करते हैं, ठीक है, ओके। इन ब्रायोफाइट्स को क्या बोलते हैं हम दूसरे उसमें, हाँ उभयचर बोलते हैं। ये किसकी तरह काम करते हैं, उभयचरों की तरह करते हैं, उभयचर, ठीक है, जो जमीन और जल दोनों पे रह सकते हैं, है ना, जमीन और जल दोनों पे रह सकते हैं। लेकिन जब निषेचन की बात आती है तो ये सिर्फ जल में ही निषेचन करते हैं, जमीन पे नहीं करते हैं, याद रखिएगा। इनको क्या बोलते हैं, उभयचर बोलते हैं, ठीक है, यानी कि एम्फीबियंस बोलते हैं। किसको, ब्रायोफाइटा को, करेक्ट। चलो ये हो गया हमारे ब्रायोफाइटा के बारे में, हाँ ओके। अब इनमें क्या होता है, इनमें छोटे और ये क्या होते हैं, छोटे होते हैं और थैलस की तरह होते हैं, ठीक है। ये क्या होते हैं, छोटे होते हैं और थैलस की तरह होते हैं, ठीक है। अब इनमें जो लैंगिक जनन है वो क्या है, हुँ? क्या है लैंगिक जनन यहाँ पर, कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, कहाँ लिखे, चलो लैंगिक जनन जो होता है वो दो प्रकार से होता है। वो क्या होता है, विषम युग्मकी होता है, ठीक है, विषम युग्मकी, और ये दो प्रकार से होता है, कायिक और दूसरा कौन सा हो गया, कायिक यानी कि वेजिटेटिव, और दूसरा कौन सा हो गया, लैंगिक, ठीक है, ओके। चलो ये हो गया हमारा ब्रायोफाइटा के बारे में, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? देखो छोटे छोटे पॉइंट्स में लिखवा दिया है ताकि आपको ये चीजें याद रहें, ठीक है। जब हम यही सब चीजें ब्रीफ में आगे चैप्टर में पढ़े तो बिल्कुल भी ना भूलो आप, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब इनके लक्षण तो हमने ऑलरेडी यहाँ पर देख लिए हैं, क्या थे ये सब लक्षण देख लिए हैं हमने ब्रायोफाइटा के, ठीक है, तो इसको छोड़ दो। फिर ब्रायोफाइटा के महत्व, ठीक है, ये सब भी हम लोग आगे पढ़ेंगे, कोई टेंशन वाली चीजें नहीं है इसमें भी कि भाई ब्रायोफाइटा का महत्व क्या है। हम्म, तो आ, अगर हम टेरिडोफाइट्स की अब बात करते हैं, हम्म, टेरिडोफाइट की अगर हम बात करते हैं तो कहाँ गया हमारा टेरिडोफाइट? तो ये टेरिडोफाइट क्या होते हैं, यहाँ पर पर्णहरित, पर्णहरित व संवहन ऊतक युक्त होते हैं, पर्णहरित व संवहन ऊतक युक्त होते हैं, ठीक है, ओके, कि भाई इसमें क्लोरोफिल भी होता है और संवहन ऊतक भी मौजूद होते हैं, ठीक है। सेकंड चीज जो इसमें इंपॉर्टेंट आती है, ये क्या होते हैं? अपुष्पोद्भिद पौधे होते हैं ये, अपुष्पोद्भिद, ठीक है, अपुष्पोद्भिद पौधे होते हैं ये, मतलब कि इनमें पुष्प क्या होते हैं? नहीं होते हैं। अ, अ मतलब नहीं, पुष्प मत, पुष्प मतलब पुष्प नहीं लगते हैं इस पे, ठीक है, तो इसमें पुष्प नहीं होते हैं, इसका नाम खुद ही बता रहा है कि भाई मेरे पास फूल मौजूद नहीं है, मेरे पास मत आना तुम फूल लेने। अब इस वर्ग के सदस्यों में क्या होता है, जल व खनिज लवणों में, ठीक है, इसके जो सदस्य होते हैं उनमें क्या होता है, जल व खनिज लवण के संवहन हेतु, लवणों के संवहन हेतु क्या मौजूद है यहाँ पर, संवहन ऊतक मौजूद है, ठीक है। जल व खनिज लवणों के संवहन के लिए इनके पास क्या मौजूद है, संवहन ऊतक मौजूद है, संवहन ऊतक, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या है, जाइलम भी है इनके पास, इसलिए जाइलम के साथ साथ इनके पास और क्या है, क्लोएम, ठीक है। तो ये सब चीजें इनके पास, टेरिडोफाइट्स के पास मौजूद होती हैं। हम्म, चलो अगर हम इनके लक्षणों की बात करते हैं, ठीक है, टेरिडोफाइट्स के देखो बिल्कुल भी किसी चीज के लिए टेंशन मत लेना, क्योंकि ये बुक में आपका जरा जरा सा दिया हुआ है, मैं इसको इतना एक्सप्लेन करके बता रही हूँ ताकि आप लोगों को मैं बार बार बोल रही हूँ कि आगे जब ये चैप्टर पढ़ेंगे हम, प्लान करेंगे हम, तो आपको परेशानी ना हो, ठीक है, इसीलिए बता रही हूँ। हम्म, चलो अगर इसके लक्षणों की बात करते हैं तो लक्षण क्या है भाई, दो चीज यहाँ सबसे बड़ी चीज है लक्षण में कि ये पुष्पहीन होते हैं, पहली चीज, ठीक है, ये क्या होते हैं, पुष्पहीन होते हैं, मतलब कि इनमें पुष्प क्या होते हैं, नहीं होते, फूल नहीं होते हैं, ठीक है। और दूसरी बड़ी चीज क्या होती है इसमें कि भाई पौधा जो होता है क्या है वो, बीजाणु बीजाणुद्भिद, ठीक है, पौधा क्या है, बीजाणुद्भिद होता है। तो ये दो इसके लक्षण हैं, ठीक है, ओके। हाँ, इसके बाद हम क्या बात करते हैं, टेरिडोफाइट्स के बाद हमने क्या देखा था, अनावृत बीजी पौधे यानी कि जिम्नोस्पर्म, ठीक है। तो जिम्नोस्पर्म में क्या होता है भाई, इसमें पौधे आते हैं, ये पौधों का ग्रुप होता है, ठीक है। ये क्या है, ऐसे पौधों का ग्रुप है, ठीक है, ऐसे पौधों का ग्रुप है भाई ये, जहां पर बीज बनते हैं, जहां क्या बन रहे हैं, बीज यानी कि सीड, बीज तो बन रहे हैं, बनते हैं, पर यहाँ पर बीज कैसे होते हैं, नग्न होते हैं, मतलब नेकेड होते हैं, ठीक है। लेकिन वो बीज कैसे होते हैं, नग्न यानी कि नेकेड, नेकेड होते हैं, हम्म, खुले हुए होते हैं, उनके ऊपर कोई आवरण नहीं होता है, हम्म, मतलब वो किसी से ढके हुए नहीं होते हैं, ठीक है, ओके। अब यहाँ पर एक और चीज आती है कि यहाँ जो अंडाशय है, ठीक है, अंडाशय क्या है, यहाँ पर अंडाशय का पूर्ण अभाव होता है, ठीक है, अंडाशय का पूर्ण अभाव होता है, ठीक है, यहाँ पे अंडाशय पूरे तरीके से नहीं होता है, ठीक, क्योंकि हमने क्या, आ, क्योंकि जो अंडाशय, जो बीज होता है ना, जो बीज, आ, जो, आ, क्या बोलते हैं, बीजांड होता है, वो बीज में बदल जाता है, और अंडाशय होता है वो किसमें बदल जाता है, उसके आवरण में, ठीक है, मतलब उसका जो बाहर वाला हिस्सा होता है ना उसमें बदल जाता है, ठीक है ना। हम्म, तो जब यहाँ पे अंडाशय नहीं होगा तो सोचो वो जो बीज होगा उसको कौन कवर करेगा, ठीक है, कि ठीक है भाई बीज से क्या बोलते हैं, हमारा बीज तो बन गया है, लेकिन उसके अंडाशय जब गायब है वहां पर तो उसका आवरण कैसे बनेगा बाहर, है ना। तो इसी वजह से क्या होता है, वो नेकेड हो जाते हैं, ठीक है, इसीलिए वहां पे अंडाशय क्या होता है, वो उसका अभाव होता है। हम्म, उसके बाद क्या आता है, उसके बाद आता है कि भाई इसी वजह से यहाँ फल नहीं बनता है, फल नहीं बनता है, क्योंकि जब आवरण ही नहीं है तो फल कैसे बनेगा, है ना। चलो फिर जो निश्चित, आ, आ, इसका एग्जाम्पल क्या है, इसका एग्जाम्पल क्या ले सकते हो भाई, साइकस इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है।
क्या है? साइकस, ठीक है, साइकस, पाइन ट्री होते हैं, हम्म, चीड़ जो होता है, चीड़, चीड़ का नाम तो सुना है ना, वो उसका एग्जाम्पल है। चीड़ का कैसा होता है देखो, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके, है ना, ऐसे करके, ऐसे करके उसमें होते हैं ना, है ना, ऐसे होता है ना। इसके ऊपर कोई आवरण होता है? नहीं होता है ना। ये क्या होता है? नेकेड होता है, है ना, इसीलिए, इसीलिए ये क्या आता है? अनावृत बीजी पौधों में। देखो अपने नाम से ही बता रहा है, अनावृत बीजी, उसका आवरण नहीं है बीज का। हम्म, तो इसका जो है पाइन वगैरह, पाइन है, ठीक है, साइकस है, ये इसका आप एग्जाम्पल ले सकते हो। हम्म, हम्म, चलो इसके बाद हम क्या बात करते हैं, इसके बाद हम आ, क्या बोलते हैं, चलो हमने ये सब पढ़ लिया है। फिर हाँ, आवृत बीजी, ठीक है, आवृत बीजी के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। तो आवृत बीजी में क्या होता है, ये जितने भी महत्व है ना, आप सोचना मत कि यहाँ पे नहीं पढ़ा है क्योंकि आपकी बुक में नहीं है, ठीक है, इसीलिए मैंने इसे यहाँ छोड़ दिया है अभी। इसको जब आगे इसको पूरे तरीके से पढ़ेंगे ना तो तब देखेंगे, टेंशन मत लेना। हम्म, ओके, अब हम आवृत बीजी पढ़ते हैं। आवृत बीजी मतलब कि भाई वो जो बीज है उसमें आवरण मौजूद है, ठीक है, वहां पे क्या है, आवरण मौजूद है, ठीक है। तो चलो अब इसके लक्षणों के लक्षणों को देख लेते हैं कि इसके क्या लक्षण है, आवृत बीजी पौधों के लक्षण, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ये आ, हाँ, ये क्या होते हैं इसमें, ये बहु, सबसे पहले तो देखते हैं कि आवृत बीजी होता क्या है, ठीक है। तो भाई आवृत बीजी, आवरण, ठीक है, बीज, मतलब ऐसे बीज जिनके पास क्या है, आवरण मौजूद है। हम्म, अब हमने क्या बात करी थी कि भाई जो बीजांड होता है, ठीक है, उससे क्या बन रहा है, बीजाणु जो जो बीजाणु होता है उससे क्या बन रहा है, बीज बन रहा है। हम्म, और जो अंडाशय है उससे क्या बन रहा है, उसका फल बन रहा है, आवरण बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि भाई ये जो बीज है इनके पास आवरण मौजूद है, ठीक है, ये जो बीज है इनके पास आवरण मौजूद है, यानी कि यहाँ पर अंडाशय मौजूद है, ठीक है। जैसे अभी हमने पढ़ा था जिम्नोस्पर्म्स में जो अनावृत बीजी थे कि वहां पे भाई अंडाशय का अभाव था, लेकिन यहाँ पर क्या है, अंडाशय का अभाव नहीं है, यहाँ पे अंडाशय मौजूद है, तभी क्या कि ये फल में कन्वर्ट हो जा रहा है, ठीक है ना। तो हम ये कह सकते हैं कि ये बहुवर्षीय होते हैं, सबसे बड़ी चीज। हम्म, और काष्ठीय होते हैं। नहीं, ये बहुवर्षीय और काष्ठीय जो होते हैं वो जिम्नोस्पर्म्स होते हैं, ठीक है। मैं जिम्नोस्पर्म्स के बारे में बताई थी कि वो जिम्नोस्पर्म होते हैं, लेकिन उसमें कास्ट, जैसे हमने देखो पाइनस के बारे में देखा था, देखो ये, ठीक है। अब इनके पास आवरण नहीं है, यहाँ पे हमने क्या बोलता कि अंडा नहीं है, है ना। तो ये क्या होते हैं, ये देखा लकड़ी के क्या होते हैं, है ना, एकदम कठोर से होते हैं, ठीक। तो ये क्या हो गए, काष्ठीय हो गए। काष्ठीय होने के साथ साथ ये बहुवर्षीय भी होते हैं, बहुवर्षीय, ठीक है। ये काष्ठीय भी है और बहुवर्षीय भी है, ये इसका लक्षण है। ये काष्ठीय भी हो रहे हैं और ये बहुवर्षीय भी हो रहे हैं, ठीक है। ओके, चलो अभी आगे बढ़ते हैं। चलो अब ये आवृत बीजी के बारे में बात कर रहे थे कि भाई इसमें बीज मौजूद है और इसका आवरण भी है, ठीक। तो इसका मतलब कि अगर हम एक आम की बात करते हैं, ठीक है, आम की बात कर रहे हैं हम, हम्म, तो आम में क्या होता है, आम में बीज भी होता है, ठीक है, और उसका बाहर का आवरण भी होता है, ठीक है। इसका मतलब जो इनका बीज है वो आवरण से ढका हुआ है, और ठीक है ना, और उनमें क्या था अनावरण, कि उनका बीज किसी आवरण से ढका हुआ नहीं था, ठीक है। तो आम इस बेस्ट एग्जाम्पल है कि जो आम की गुठली है वो बीज है, और जो बाहर पल्पी एरिया है तो आप खाते हो वो क्या है, उसका आवरण है, यानी कि वो उसका अंडाशय होता है, ठीक है। हम्म, चलो अब इसको जो है इसके हम लक्षण देख लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है, परागकण जो और परागकण और बीजांड जो होते हैं, ठीक है, स्पेशल स्ट्रक्चर के रूप में होते हैं। जो पराग कण और बीजांड है, ये क्या है, स्पेशल स्ट्रक्चर के रूप में विकसित होते हैं, ठीक है, विकसित हो रहे हैं, जिसको हमने क्या बोला, पुष्प, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, पुष्प बोला, ठीक है। ओके, अब यहाँ क्या होता है, ये जो पुष्प होते हैं ये क्या होते हैं, बीज जो होते हैं इनके, ठीक है, इनमें क्या होता है, जो बीज होते हैं, आ, जिनमें जो बीज होते हैं वो क्या होते हैं, फलों के अंदर होते हैं, ठीक है, जो बीज है फलों के अंदर है, जैसे हमने क्या अभी आम की बात करी थी, उसके जो बीज है किसके, फल के अंदर है ना, ठीक। सेब है, सेब के बीज किसने, जो सेब है उसके बीज क्या है, फल के अंदर है ना, ठीक है। तो वो सब क्या है, आवृत बीजी पौधे हैं, ठीक है। इसका लक्षण है इसका कि भाई इसके जो बीज है वो फल के अंदर है, ठीक है। चलो उनके बीज क्या है, फल के अंदर है। फिर ये क्या है, पादपों में सबसे बड़ा वर्ग होता है। आवृत बीजी क्या है, ये जो पादप है, ठीक है, सबसे बड़ा वर्ग है, सबसे बड़ा वर्ग है ये, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, इसको दो भागों में विभाजित कर दिया गया है। यहाँ पे दो भागों में विभाजित किया है भैया। पहला है अपना एक बीजपत्री, ठीक है, और दूसरा है द्विबीजपत्री। एक बीजपत्री में एक बीजपत्र होगा और द्विबीजपत्री में दो होंगे, ठीक है। तो ये तो इसके लक्षण हो गए। हम्म, यहाँ तक सबको क्लियर है? ओके, आगे बढ़ते हैं। हम्म, अभी महत्व तो अपने को देखना नहीं है, इसका वर्गीकरण देख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे चलो इसका वर्गीकरण देखते हैं, चलो यहीं पे देख लेते हैं। अगर हम वर्गीकरण की बात करते हैं तो एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री ये दो होते हैं वर्गीकरण में, ठीक है, यानी कि डाइकोटिलेडोनी और मोनोकोटिलेडोनी, ठीक है। तो ये इसका वर्गीकरण भी हो गया है। चलो इसके महत्व को हम आगे कब पढ़ेंगे, अपने पूरा नेक्स्ट ये जो प्लांट किंगडम है पूरा पढ़ेंगे, वहां देखेंगे। अब हम आ जाते हैं animal kingdom के ऊपर। animal kingdom में क्या है, एनिमल्स आते हैं, ठीक है। हम भी animal kingdom में आते हैं। बहुत सारी विशेषताएं हैं कि भाई जिस वजह से animal kingdom यानी जंतु जगत को प्लांट किंगडम से अलग रखा गया है, ठीक है। चलो एक एक करके उनको देखते हैं, एक एक करके इन सब की बातें करते हैं। क्या बात करेंगे हम कि भाई जंतु जगत और जंतु जगत में ऐसी क्या खास बातें थी कि भाई की वजह से उसको पादप जगत से अलग रखा गया था। कुछ तो स्पेशल चीजें होंगी ना कि भाई अच्छा ये पेड़ों का जगत है और जंतुओं का जगत है, क्यों है? कुछ स्पेशल कैरेक्टर्स की वजह से रखा गया था, ठीक है। चलो आओ एक एक करके वो कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। ओके, चलो अब अगर हम इस कैरेक्टर्स की बात करते हैं यानी कि गुणों की बात करते हैं, ठीक है, तो क्या है वो हम्म कि भाई सबसे पहली चीज यहाँ जो भ्रूण होता है, चलो अच्छा वो तो बाद में देखते हैं। सबसे पहली चीज हम देखते हैं कि ये यूकैरियोटिक होते हैं। ये क्या होते हैं? यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है, यूकैरियोटिक हो गए, यूकैरियोटिक हो गई है, ठीक है। फिर अगला क्या बोलेंगे भाई, ये बहुकोशिकीय होते हैं, बहुकोशिकीय हो गए, बहुकोशिकीय क्यों हो गए भाई? क्योंकि हम सब क्या है, जितने भी हम animal kingdom में आते हैं, चाहे वो जानवर है, पशु है, पक्षी है, हम है, हम सब क्या है, एक सिंगल सेल से नहीं बने हुए, हम बहुत सारी सेलों से बने हुए हैं, है ना, इसलिए हम बहुकोशिकीय हो गए हैं। फिर क्या होता है भाई, हम विषमपोषी होते हैं। विषमपोषी प्राणियों का वर्ग होता है ये, ठीक है, यानी कि हम खाने के लिए दूसरों पे हेटेरोट्रॉपिक है ना हम, है ना, तो हम क्या है, विषमपोषी हैं, ठीक है, ठीक है। अगर हम सेल वॉल की बात करते हैं, ठीक है, अगर आ, सेल वॉल की बात करें तो हम क्या बोलेंगे कि भाई हमारे पास सेल्यूलोज नहीं होता है, वो सिर्फ प्लांट्स में पाया जाता है। हमारे पास जो कोशिका भित्ति है वो नहीं होती है, है ना, ओके। अब उसके बाद हम क्या देखते हैं भाई, हम क्या होते हैं, हम चलने में सक्षम होते हैं। जितने भी जितने भी जंतु, जीव जंतु होंगे ना animal kingdom में, वो क्या होंगे, चलने में सक्षम होंगे। हम चल सकते हैं, चलने में सक्षम होते हैं, ठीक है, ओके। चलो ये हो गया। अब और क्या चीजें हो सकती हैं यहाँ पर कि भाई भ्रूण का विकास होता है। चलो हम भ्रूण की बात करते हैं, अगर हम बच्चों की बात करते हैं, भ्रूण का जो विकास होता है, हम्म, भ्रूण का विकास जो होता है वो लैंगिक जनन के लैंगिक जनन के बाद होता है। हम्म, यहाँ पे भ्रूण का विकास होता है कब, लैंगिक जनन के बाद होता है, लैंगिक जनन के बाद। अब लैंगिक जनन कैसे होगा भाई, जब वहां पर क्या मौजूद होंगे, नर और मादा, ठीक है, मतलब नर और मादा के मिलने से क्या होगा, लैंगिक जनन होगा। इस लैंगिक जनन होने के बाद क्या होगा, भ्रूण का विकास होगा। समझ गए, ऐसे लिखना है इसको। हम्म, ठीक, चलो उसके बाद और क्या चीज है, क्या बच गया भाई इसके इसके बारे में एक इंपॉर्टेंट चीज और, father of zoology. Hmm, father of zoology सबसे बड़ी चीज, फादर ऑफ जूलॉजी कौन है हमारे मिस्टर अरस्तु या एरिस्टोटल।
ठीक है, इनको बोला जाता है। अब ये आप सोचोगे फादर ऑफ जूलॉजी यहाँ कहाँ से बीच में आ गई है अरस्तु जी, क्योंकि भाई animal kingdom किसमें आएगा, जूलॉजी में आएगा। प्लांट किंगडम किसमें आएगा, वनस्पति विज्ञान में आएगा, यानी कि बॉटनी में आएगा। इसीलिए यहाँ पर हम किसकी बात कर रहे हैं, फादर ऑफ जूलॉजी की बात कर रहे हैं। कौन है, मिस्टर अरस्तु जी, हमारे एरिस्टोटल जी, जिनके बारे में स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था। हम्म, ओके। फिर एक और चीज कि भाई जो प्राणियों की संरचना और आकार है यहाँ पे, प्राणियों की संरचना और आकार, जो प्राणी होते हैं उनकी संरचना और आकार क्या होता है, हाँ भिन्न होता है, उसमें भिन्नता मौजूद होती है, ठीक है, भिन्नता, उसमें भिन्नता होती है। जैसे कि पाचन तंत्र उसमें इंक्लूड हो जाएगा, पाचन तंत्र, ठीक है, उसकी संरचना भी अलग है, उसका आकार भी अलग है, उसका काम भी अलग है, ठीक। फिर उसके बाद अगर हम जनन तंत्र की बात करते हैं तो भाई जनन तंत्र क्या है, नर और मादा दोनों में अलग अलग होते हैं, अलग अलग आकार में होते हैं और अलग अलग काम होते हैं, है ना, ठीक है। उसके बाद क्या आएगा भाई, कोशिका की व्यवस्था, कोशिका व्यवस्था, ठीक है, कोशिका की व्यवस्था यानी कि कोशिका किस आ, मतलब कैसे ग्रुप में, किस रूप में वहाँ मौजूद है, कैसे वहाँ पे ग्रुपिंग हो रही है, तू मेरा दोस्त है, तू मेरा भाई है, ऐसे करके कोशिकाओं में भी होता है, ठीक है, ओके। तो ये हमारे क्या थे, गुण थे इसके, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, चलो अब इसका वर्गीकरण देख लेते हैं। ये ये भी हम कहाँ पढ़ेंगे, चैप्टर में पढ़ेंगे, कहाँ, animal kingdom में पढ़ेंगे, जो प्रॉपर एक चैप्टर है, ठीक है। इसलिए टेंशन की यहाँ भी कोई जरूरत नहीं है, हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे, ओके, ठीक है। तो वर्गीकरण देखते हैं तो यहाँ क्या होता है, एक निश्चित पदानु निश्चित क्या होता है, पदानुक्रम होता है, ठीक है। क्या होता है यहाँ पे, पदानुक्रम होता है एक प्रॉपर, ठीक है, जिसमें क्या होते हैं, वर्ग मौजूद होते हैं, जहां पे क्या होते हैं, वर्ग मौजूद होते हैं, ठीक है। कौन से होते हैं, चलो देख लेते हैं एक बार। सबसे पहले अपना जगत आ जाता है, ठीक है, जगत के बाद उपजगत, ठीक है, फिर वर्ग आता है, हाँ, फिर उपवर्ग आता है, उपवर्ग आता है उसके बाद, ठीक है। उपवर्ग के बाद क्या आता है? हम्म, वंश, जाति, ठीक है, इस तरीके से होते हैं, ठीक है ना। ओके, उसके बाद क्या होता है? हम्म, क्या होता है? जो जगत होता है और जाति होती है, क्या होते हैं ये? तो भाई जगत क्या है? सबसे उच्च वर्ग है, सबसे उच्च वर्ग, ठीक है, जगत। और जो जाति है वो सबसे निम्न वर्ग है। ये जो जाति है ये क्या है? निम्न, निम्न वर्ग है, ठीक है। ओके, यहाँ तक ठीक है। अब क्या होती है, एक और चीज आती है कि भाई यहाँ पर क्या हुआ है, जब ये चीजें बनी है तो वहां पे डिसाइड हुआ था कि भाई नौ मेन संघ होंगे यहाँ पे, ठीक है। क्या होंगे? नाइन मेन संघ, आ, संघ नहीं संघ। अब देखो ऐसे चैटिंग करोगे तो बच्चा कुछ भी समझ में नहीं आएगा, फिर आप बोलोगे मैम समझ में नहीं आ रहा, सब ऊपर से मेरा जा रहा है, सब फ्लाई कर रहा है, एरोप्लेन उड़ रहा है। लेकिन फिर भी टेंशन मत लेना, क्योंकि ये सारी चीजें क्या है, animal kingdom में हम पूरा फुल एकदम अच्छे से पढ़ेंगे। अभी तो छोटे छोटे दो टॉपिक थे आपकी बुक में, वो कवर तो करने थे ना। हाँ चलो, नौ संघ कौन से हैं भाई? प्रोटोजोआ, प्रोटोजोआ हो गया, ठीक है, आर्थ्रोपोडा हो गया, आर्थ्रोपोडा, ठीक है, आर्थ्रोपोडा के बाद क्या आ गया? मोलस्का आ गया, हाँ मोलस्का, मोलस्का के बाद क्या आ गया? पोरीफेरा, ठीक है, पोरीफेरा के बाद क्या आएगा अपना? प्लेटी हेलमेंथिस, हम्म प्लेटी हेलमेंथिस, प्लेटी हेलमेंथिस आ गया। फिर क्या आ गया? हाँ एस्कल मेंथिस, क्लेमेंथिस, ठीक है, एनिलिडा आ गया उसके बाद, एनिलिडा। फिर क्या आ गया? इकाइनो डर्मेटा, और लास्टली क्या आएगा? सीलिएंट्रेटा आएगा, ठीक है।
सीलियन ट्रेटा। तो ये क्या है, नौ संघ है, नौ फाइलम है हमारे पास, ठीक है। इन सभी चीजों के बारे में हम आगे चल के animal kingdom में एकदम ब्रीफली पढ़ेंगे। हम्म, ठीक है, चलो सबसे पहले देखो क्या लिखा है हमारे पास। तो हमारे पास है कि विटेकर द्वारा सुझाए पांच जगत वर्गीकरण में लाइकेन व अकोशिक, अकोशिक जीवों जैसे वायरस, वायरॉइड तथा प्रोस्तनक का उल्लेख नहीं किया गया है। इनको हमारे विटेकर साहब ने क्या किया है, अलग रखा है बिल्कुल, इसको अपने ग्रुप में नहीं लिया, हम्म, ग्रुप से आउट कर दिया इसको। अब हम सभी को कभी ना कभी तो जुकाम या फ्लू हुआ है, हुआ है ना, हम सबको हुआ है, ठीक है। अभी कुछ दिन पहले मुझे भी हो रखा था। हम्म, तो वायरस का नाम वर्गीकरण में नहीं है, ठीक है, हमने कहीं नहीं पढ़ा। जो 5 kingdom classification था, क्या इसमें आपने कहीं वायरस देखा? नहीं देखा ना। हम्म, क्योंकि इनका वानस्पतिक जीवन नहीं होता है। हम अगर सजीवों की कोशिका संरचना की बात करते हैं तो आहा, इसका मतलब कि ये हमारे सजीवों में नहीं आते हैं। हम्म, समझ रहे हो ना, ठीक है। हम जानते हैं कि वायरस अकोशिकीय जीव होते हैं, ठीक है, कोई इनकी कोई कोशिका नहीं होती है, जिनकी संरचना सजीव कोशिका के बाहर रवेदार होती है। हम्म, एक बार जब ये कोशिका को संक्रमित कर देते हैं, अगर कोई भी वायरस किसी भी सेल के कांटेक्ट में आ जाता है तो क्या होता है, तब ये मेजबान कोशिका यानी कि जो होस्ट सेल है, हम्म, उसकी मशीनरी का उपयोग करते हैं, मतलब उसकी बॉडी का यूज करता है ये, और बॉडी का यूज करने के बाद क्या कर देता है ये, प्रतिकृति यानी कि कॉपियां बना लेता है उसकी, फटाफट फटाफट फटाफट, जैसे कहा होते हैं फोटो स्टेट हो रही हो जैसे, फट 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 फट, ठीक है, और मेजबान को मार देता है। बहुत डेंजरस है ये। हम्म, कोरोना में क्या हुआ था वायरस से, अपने आप को बहुत जल्दी क्या कर रहा था वो, डिवाइड कर रहा था, बहुत जल्दी अपनी कॉपीज बना रहा था, है ना, याद है। चलो अब हम देखते हैं विषाणु यानी कि वायरस, ठीक, ओके। तो इससे आप क्या सोचो, देखो विषाणु अपने नाम से ही बता रहा है कि भाई मेरे अंदर क्या है, विष है, जहर है, हाँ, और यही विष या जहर क्या करता है, रोग, रोग को पैदा करने में सक्षम है ये, कैपेबल है ये, ठीक है, यही विष, समझ रहे हैं आप। हम्म, अब क्या होता है कि भाई चलो अगर हम इसकी बात करते हैं तो अभी हमने क्या बातें करी अपने पिछले पेज पे, वही सब यहाँ थोड़ा थोड़ा देखते हैं जल्दी एक क्विक रिवीजन के जैसे, ठीक है। चलो हम यहाँ पर बात करते हैं कि भाई अगर हम इनकी कोशिकीय आकार की बात करते हैं कि इनमें कोशिका है या नहीं है, तो हम क्या कहेंगे, ये क्या होते हैं, अकोशिकीय होते हैं। क्या होते हैं, अकोशिकीय होते हैं। इसका मतलब इनके अंदर कोशिका नहीं होती है। हम्म, क्या है, कोशिका क्या है? नहीं होती है। इसका मतलब जब कोशिका नहीं है तो ये निर्जीव हुए, राइट, है ना? क्या हुए फिर ये? निर्जीव, है ना? ये तो ट्विस्ट पे ट्विस्ट आई जा रहे हैं भाई, निर्जीव हो गए ये तो। हम्म ओके। लेकिन ये पता है क्या खेल खेलते हैं? ये भी खेल खेलते हैं। ये क्या करते हैं, ये जब किसी सेल के कांटेक्ट में आते हैं, ठीक है, ये जो वायरस है ये क्या कर रहा है, किसी सेल यानी कि कोशिका के क्या कांटेक्ट में आ रहा है। कांटेक्ट में आते ही ये क्या करता है, ये कांटेक्ट में आते ही क्या करता है, जो सजीव की तरह रिएक्ट करने लगता है। सजीव की तरह क्या करता है, ये बिहेव करता है कि भाई मैं तो अब सजीव हो गया हूं, हम्म मैं हूं बलशाली, हम्म ओके, वैसे करता है और क्या करता है फिर जल्दी से ये एक्टिव हो जाता है, ठीक है। फिर क्या होता है, ये एक्टिव हो जाता है और एक्टिव होकर क्या होता है, ये अपनी कॉपीज पे कॉपीज बनाता रहता है कि उसके जो होस्ट होता है ना उसके अंदर, ठीक है। चलो अब बात अगर इसके प्रोटीन की करते हैं हम, हम्म तो ये किससे बने हुए होते हैं, ये बने हुए होते हैं न्यूक्लियो प्रोटीन से। हाँ, न्यूक्लियो प्रोटीन से बने हुए होते हैं ये, ठीक है, ओके। तो इसका मतलब क्या है, अगर हम न्यूक्लियो प्रोटीन की बात करते हैं तो इसका मतलब हम कह सकते हैं भाई प्रोटीन तो इसके स्ट्रक्चर में है, ठीक है, इसके स्ट्रक्चर में क्या है, प्रोटीन है, यानी कि आवरण, इसके आवरण में क्या है, प्रोटीन है, ठीक है। और न्यूक्लियो का मतलब क्या हुआ भाई, न्यूक्लियस, ठीक है, न्यूक्लियस। और इसके न्यूक्लियस में क्या है, इसका आनुवंशिक, आनुवंशिक पदार्थ, ठीक है, आनुवंशिक पदार्थ है। क्या हो सकता है वो भाई जी, आरएनए भी हो सकता है और जी डीएनए भी हो सकता है, ठीक है, आरएनए भी हो सकता है और डीएनए भी हो सकता है। तो हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि भाई अगर हम किसी वायरस की बात करते हैं तो क्या है, ये वायरस है, तो ये क्या है, इसका प्रोटीन से बना हुआ आवरण हो गया, ठीक है, ये क्या हुआ, प्रोटीन से बना हुआ आवरण हुआ, ठीक है। और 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 ये क्या हुआ, ये उसके अंदर क्या है, इसका आनुवंशिक पदार्थ है, चाहे वो आरएनए हो गया या डीएनए हो गया, ठीक, ओके। अब जी क्या है यहाँ पर, हाँ अभी जो अगर हम इसकी बात करते हैं, अगर हम अकेला एक एक उठाते हैं इसमें, ठीक है, अगर हम सिर्फ एक इसकी बात करते हैं, इसको लेके जाते हैं बाहर, तो ये इस तरीके से होता है, ये क्या है? ये तो सारा प्रोटीन है ना, बाहर जो बना हुआ है सारा प्रोटीन है। अगर हम इसका एक कड़ी उठाते हैं इस तरीके से तो ये ऐसे बनी हुई होती है। ये एक अणु जो होता है, ठीक है, ये क्या होता है? प्रोटीन से बना हुआ होता है। हम्म, प्रोटीन से बना हुआ होता है। और इसको क्या बोलते हैं हम? इसको बोलते हैं आ, क्या बोलेंगे इसको? इसको बोलेंगे कैप्सिडो, कैप्सिडोमर, ठीक है। और ये सारे कैप्सिडोमर मिलकर क्या बनाते हैं? सब मिलकर क्या बनाते हैं? कैप्सिड बनाते हैं, ठीक है। क्या होता है ये एक सिंगल क्या कहलाता है? कैप्सिड, ठीक है। ये भी कैप्सिड, ये भी कैप्सिड, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी, ये भी। और इनके अंदर क्या है? इस तरीके से मौजूद है। ये सारे क्या है? कैप्सिडोमेयर है। और ये कैप्सिडोमेयर मिलकर क्या बना रहे हैं? कैप्सिड बना रहे हैं, ठीक है। ओके, चलो इसमें ये हो गया। अच्छा, अब जो है सारे वायरस एक से नहीं होते हैं, ठीक है, अलग अलग प्रकार के होते हैं, अलग अलग चीजों के ऊपर डिपेंड करके उनको क्या किया है, डिवाइड किया गया कि अच्छा ये ऐसा है तो इसमें ये है, ये इसमें ये है तो इसको इसमें रख देते हैं, इसमें ये है तो इसको इसमें रख देते हैं, ठीक है। थोड़ा थोड़ा करके अभी हम आगे इनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। चलो ठीक है, ओके। ये कुछ अच्छा एग्जाम्पल के तौर पे देखो, कुछ क्या करते हैं, कुछ पौधों में रोग करते हैं, ठीक है, कुछ क्या करते हैं जंतु में करते हैं, और कुछ क्या करते हैं बैक्टीरिया में करते हैं, जीवाणु में करते हैं मतलब, ठीक है। तो इनके अलग अलग इनकी क्वालिटीज के हिसाब से इनको डिवाइड किया गया है कि इसमें ये क्वालिटी है तो अच्छा ये ये है, इसमें ये है तो ये, और ये है तो ये, ठीक है। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। ये देखो वायरस बहुत खूबसूरत है, अभी दिखाते हैं, देखो। ओके, देखो है ना कितना खूबसूरत। लेकिन मैंने पहले भी कहा है कि इनकी खूबसूरती पे बिल्कुल भी मत जाना, ये जितने खूबसूरत है ना उतने ही डेंजरस है, उतने ही खतरनाक है, पर वाकई में बहुत खूबसूरत है। है ना खूबसूरत? जल्दी जल्दी बताओ, है ना? ठीक है चलो आगे बढ़े। हम्म चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भाई सजीव व निर्जीव के बीच की संयोजी कड़ी होती है ये, ठीक है। ये इन दोनों के बीच में आता है, क्यों? क्योंकि हमने क्या बताया कि भाई ये क्या करता है, वैसे तो निर्जीव होता है ये, क्या है वैसे तो क्या है ये निर्जीव है, है ना, निर्जीव है ये, हमने यही बात करी थी अभी। हम्म क्यों निर्जीव है ये, ये बताओ। क्योंकि भाई इसमें क्या, इसमें उपापचयी क्रिया जो उपापचय क्रिया होती है, होती कहीं इसमें निर्जीवों में? नहीं होती है, ठीक है, नहीं होती। फिर अगर हम इसमें कोशिका की बात करें तो हमने बात करी थी ये अकोशिकीय होते हैं, मतलब कोशिका भी नहीं है इसमें। हाँ, फिर अगर हम इनमें जनन की बात करते हैं तो भाई इनमें जनन भी नहीं होता है, समझ गए आप? निर्जीवों में ये सब नहीं होता है। और हमने क्या बोला कि वायरस क्या होता है, एक निर्जीव है, ठीक है। लेकिन यहाँ मजेदार बात ये है, एक बढ़िया सा ट्विस्ट है कि भाई अगर हम सजीव की तरफ जाते हैं ना, सजीव की तरफ जाते हैं तो ये जो क्या है, ये ये जो वायरस है ना, ये क्या काम करता है, ये हमारे मिस्टर वायरस क्या करते हैं, ये एक सजीव की जब सेल के साथ मिलते हैं तो अपने आप को ये बलवान समझने लगते हैं कि मैं हूं बलवान, मैं हूं शक्तिशाली। तो जैसे ही ये इसके कांटेक्ट में आएंगे तो पता है क्या करेंगे ये, हम्म ये क्या करेंगे भाई, आते के साथ ही उपापचयी क्रियाओं को शुरू कर देंगे, क्रिया को क्या कर देंगे, स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। अब जैसे ही ये उपापचयी क्रिया क्या होगी, स्टार्ट होगी, तो क्या होगा, तो भाई यहां पर तब क्या होगा, कोशिका जो है, ठीक है, कोशिका के कांटेक्ट में जैसे ही आएंगे ये उपापचयी क्रिया कर देंगे, ठीक है। तो भाई उसके बाद यहाँ पर ये एक्टिवेट होने शुरू हो जाते हैं, कांटेक्ट में आते ही क्या हुए, एक्टिवेट हुए, और एक्टिवेट होते ही इन्होंने क्या कर दिया, जनन करना शुरू कर दिया, स्टार्ट कर दिया। स्टार्ट होते ही क्या हुआ भाई, इनकी कॉपीज बनने लग गई, इन्होंने अपनी कॉपीज बनानी शुरू कर दी, है ना, कितना टैलेंटेड, बताओ। अपना तो कुछ भी नहीं था इनके पास, लेकिन जैसे ही दूसरे के कांटेक्ट में आए सब कुछ छीन लिया उसका। हमारी अपनी लाइफ में भी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनके पास कुछ नहीं होता, लेकिन किसी ऐसे बंदे के कांटेक्ट में आ जाओ जिसके पास सब कुछ है, ये उससे भी सब कुछ छीन लेते हैं, ठीक है। तो वो होते हैं वायरस, ठीक, ओके। चलो ये थी कड़ी, इसीलिए बोला गया है कि भाई ये निर्जीव निर्जीव होता है, लेकिन ये अपने आप को बलवान समझता है कब, जब ये एक सजीव के कांटेक्ट में आ जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ओके। चलो वायरस का मतलब है विष, ठीक है, वायरस का मतलब क्या है, विष, है ना, या फिर जहर, ठीक है। हम्म डॉक, डॉक्टर बोल रहे हो, posture DJ, posture DJ Ivanovsky, DJ Ivano वेस्की। हाँ, इन्होंने क्या किया, इन्होंने तंबाकू के मोज़ेक रोग के रोगाणुओं को पहचाना था, ठीक है, कि भाई ये अगर तंबाकू की एक लीफ थी, इसके ऊपर इस तरीके से रोग दिख रहा था कि ये भाई इसके ऊपर ब्लैक ब्लैक डॉट्स हैं, तो क्यों है, हाँ ये जो रोग है वो क्यों है, किसकी वजह से है, तो उन्होंने पहचाना था रोगाणुओं को, जिन्हें उन्होंने क्या कहा कि भाई साहब ये तो वायरस है, ठीक है। इसका नाम बैक्टीरिया से भी छोटा क्यों रखा गया, क्यों रखा गया बैक्टीरिया से छोटा? हर चीज के पीछे एक लॉजिक होता है, तो इन्होंने भी लॉजिक लगाया, क्योंकि ये बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर से भी निकल आए थे, ठीक है। उन्होंने क्या किया, एक फ्लास्क में इस तरीके से कोई फ्लास्क था, ठीक है, ये फ्लास्क था, यहाँ पे बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर लगा दिया था, ठीक है, यहाँ क्या लगाया, फिल्टर। लेकिन भाई साहब ये जो वायरस थे, जब इस वायरस को इसमें डाला गया, ठीक है, ये यहाँ से निकला, तो सोचो कि ये जो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर था, जिस फिल्टर से बैक्टीरिया नीचे नहीं आ सकते थे, वहां से ये वायरस भी आ गया। तो उन्होंने सोचा, उन्होंने दिमाग लगाया कि भाई इसका मतलब ये जो भी चीज है ना, ये बैक्टीरिया से भी छोटी है, तो इसी वजह से, छोटी होने की वजह से इसका नाम भी छोटा रखा। क्या नाम रखा? वायरस रखा, ठीक है। एम डब्ल्यू बेजेरिनेक नाइनटीन, सॉरी, 1898 में उन्होंने देखा कि संक्रमित तंबाकू के पौधे का रस स्वस्थ तंबाकू के पौधे को भी संक्रमित कर सकता था। अब इन्होंने क्या बोला कि भाई जो संक्रमित पौधा है ऑलरेडी, उसका रस अगर किसी एक अच्छे पौधे की पत्ती पे गया तो वो उसको क्या करेगा, उसको भी खराब कर देगा। हम्म, तो इसका श्रेय कौन लेके गए हमारे एम डब्ल्यू साहब, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, उन्होंने रस तरल को कंटेजियम वाइनम फ्लू, फ्लूइडम कहा, ठीक है, ओके। हम्म, डब्ल्यू एम स्टैनले ने क्या किया, 1935 में बताया। इन्होंने क्या बताया, हाँ इन्होंने बताया डब्ल्यू एम स्टैनले, ठीक है। इन्होंने क्या बोला, हाँ इन्होंने कहा कि ये अविकल्पी, अविकल्पी परजीवी बोला इसको, ठीक है, क्या बोला इसको, बोला, ठीक है, अविकल्पी परजीवी बोला इसको इन्होंने, एम डब्ल्यू एम स्टेनले ने, ठीक है, क्योंकि उन्होंने बताया कि वायरस को रवेदार बनाया जा सकता है और इस रवे में मुख्यतः प्रोटीन होता है। इसमें क्या पाया जाता है? प्रोटीन। ये न्यूक्लियोप्रोटीन से बना हुआ होता है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं स्टार्टिंग में। हम्म, वे अपनी विशिष्ट मेजबान कोशिका के बाहर निष्क्रिय होते हैं। मतलब कि अगर ये सपोज करो कोई वायरस है, ठीक है, और ये क्या है, कोई सेल है, ये ये बैटमैन का लोगो मत समझ लेना इसको, कभी आप इसे समझो ये बैटमैन का लोगो है, ठीक है। अब ये जो वायरस है ये क्या हो रहा है, इसके कांटेक्ट में आया, ठीक है, सेल के कांटेक्ट में आया। अगर ये वायरस इस सेल के कांटेक्ट में आएगा तो भाई ये बलवान बन जाएगा, हाँ, और इसको क्या कर देगा, कमजोर कर देगा। हम्म, लेकिन अगर ये इसके कांटेक्ट में नहीं आया तो क्या रहेगा, तब तक ये निष्क्रिय रहेगा, यूजलेस है, मतलब इसे कोई फर्क नहीं पड़ता इससे हमको जब तक ये हमारे कांटेक्ट में नहीं आता। पर कांटेक्ट में आ गया तो हमको बहुत फर्क पड़ जाएगा। अब देखो क्या बोला मैंने, अविकल्पी परजीवी बोला वायरस को, कि वायरस अविकल्पी परजीवी है। मैंने ऑलरेडी यहाँ बताया था ना आपको। हम्म, चलो ठीक है, आगे बढ़े। हम्म, ओके, ये वाओ, ये बहुत प्यारा सा है, इसको समझने की कोशिश करना। हाँ ठीक है, देखो आ, इसको समझाती हूँ फिर से, मुझे इसे करना पड़ेगा, कीप करते हैं इसको, ठीक है, फिर से इसको बड़ा करते हैं। देखो यहाँ समझने की कोशिश करना कि मैंने आपसे कहा था कि कुछ वायरस क्या करते हैं, पौधों पे अटैक करते हैं, कुछ क्या करते हैं जंतुओं पे करते हैं, और कुछ क्या करते हैं जीवाणुओं पे यानी बैक्टीरिया पे करते हैं। तो ये हमारे मिस्टर बैक्टीरियोफाज हैं, ठीक है, जीवाणु भोजी, ठीक है, जो क्या करते हैं बैक्टीरिया को खा जाते हैं, टेस्टी लगता है उनको बहुत ज्यादा, ठीक है। तो देखो ये क्या कर रहे हैं कि ये भैया हमारा क्या है, बैक्टीरियोफाज है, और ये हमारे बैक्टीरिया की कोई सेल वेल होगी, ठीक है। फिर क्या हो रहा है देखो, हम्म, ये देखो कैसे मटकते मटकते घूमते फिरते देखो इसके ऊपर आया, अपना प्रोटीन ये जो है इसमें डाल दिया, देखा आपने, डाल दिया इसके अंदर अपना जो भी इनका आनुवंशिक वो था पदार्थ डाल दिया। फिर से देखो तो मटकते मटकते ऐसे ऐसे आया और पट डाल दिया, गया। अब ये जिसमें गया भाई वो तो गया, ठीक है। तो दिखने में खूबसूरत है, मैंने पहले ही बोला कि दिखने में खूबसूरत चीज हमेशा अच्छी नहीं होती, तो भाई ये दिखने में बहुत खूबसूरत है, नेचर ने इन्हें बहुत खूबसूरत बनाया, लेकिन उतना ही खतरनाक भी बनाया है, समझे। चलो आगे बढ़ते हैं।
चलो इसका संरचना, चलो संरचना देखें। हम्म तो संरचना के हिसाब से, संरचना के हिसाब से सबसे पहला कौन सा आता है हमारे पास? सबसे पहला आएगा हेलिकल, ठीक है, हेलिकल टाइप पहला, ठीक है। दूसरा क्या आएगा जी? दूसरा आएगा बैक्टीरियोफाज, ठीक। और तीसरा क्या आएगा? तीसरा है हमारे पास पॉलीहेड्रल। तो ये जो पॉलीहेड्रल है ना, ये बहुत अनकॉमन है, ठीक है, बहुत रेयरली इसके बारे में बताया जाता है, ठीक है। इसका शेप कुछ ऐसे हो सकता है, बहुत अनकॉमन है, ठीक है। तो इसके बारे में ज्यादा जो है जानकारी नहीं दी गई है बुक में, ठीक है, तो इसलिए हम इनकी बातें करेंगे। हम्म ठीक है। तो अगर हम बात किसकी करते हैं, हम सबसे पहले हेलिकल को देखते हैं, ठीक है। तो हेलिकल का स्ट्रक्चर कैसा होता है? कुछ इस तरीके से होता है, ऐसे करके, ठीक है ना, ये इस तरीके से होता है, ठीक है। इसका शेप हम कह सकते हैं कि इस तरीके से इसका शेप मौजूद होता है, ऐसे करके, ठीक है। इसमें क्या होता है अब, इसमें हमारे साथ इसके अंदर क्या हुआ, यहाँ पर, यहाँ पर इसका जेनेटिक मटेरियल होता है, जेनेटिक मटेरियल यानी कि आनुवंशिक पदार्थ होता है इसके अंदर, और ये प्रोटीन प्लस डीएनए भी हो सकता है, ठीक है, और प्रोटीन प्लस आरएनए भी हो सकता है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। और अगर इसकी एग्जाम्पल की बात करते हैं हम, एग्जाम्पल तो तंबाकू, जिसके बारे में हमने अभी पहले पढ़ा, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़े, बैक्टीरियोफाज को देखते हैं अब हम। हम्म तो बैक्टीरियोफाज को देखें तो सबसे पहले ये इसका सबसे ऊपर का सिर होता है, ठीक है, ये इसका सिर है। फिर ये क्या आ गया, इसकी नेक आ गई, ये क्या आ गई, इसकी बॉडी आ गई इस तरीके से, ठीक है। ये क्या है, इसके पैर हो गए। ये तो नहीं लग रहा वो छोटे छोटे रोबोट नहीं होते जो ऐसे ऐसे करके चलते हैं, ऐसा नहीं लग रहा है? चलो, तो इसके अंदर क्या होता है, इसका आनुवंशिक पदार्थ होता है यहाँ पे, ठीक है। और ये क्या होता है, हम्म ये क्या होता है, डबल डबल हेलिक्स डीएनए होता है, ठीक है। ये डबल हेलिक्स डीएनए होता है और ये किससे बना हुआ होता है? प्रोटीन से बना हुआ होता है। और ये हिस्सा क्या होता है इसका? हेड होता है, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे? कॉलर बोलेंगे, ठीक है। और इसको पोर्शन को क्या बोलेंगे? शीथ, ठीक। और ये क्या हो गया जी इसका? टेल, ठीक है। और ये किस काम में माहिर होते हैं? बैक्टीरियोफाज, जीवाणु भोजी, मतलब जो जीवाणु का भोजन करते हैं, ठीक है। तो इनका काम क्या है भाई? बैक्टीरिया को नुकसान पहुंचाना, उसको मार देना, उसको खा जाना, ठीक है। तो ये बेसिकली इनका काम होता है, ठीक है। ओके, और क्या है इसमें? हम्म, हाँ, ये उसको नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। अपनी बहुत सारी कॉपी उसके अंदर बना लेगा, उसकी जो ओरिजिनल बॉडी होगी ना वो बिल्कुल खत्म हो जाएगी और ये उसके अंदर राज करेगा। हम्म, चलो ठीक है। फिर पॉलीहेड्रल के बारे में मैंने बता ही दिया है कि बहुत अनकॉमन है, इसके बारे में अभी इतनी जानकारी बुक में नहीं है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि आगे ये चैप्टर हमसे क्या बोल रहा है। हाँ चलो, ये सब तो हमने संरचना पढ़ ली है, चलो अब ये देखते हैं। हम्म, ये क्या थी इसकी? ये थी इसकी आनुवंशिक संरचना, ठीक है। ये आनुवंशिक संरचना थी, आनुवंशिक संरचना, ठीक है। इसी के बेसिस पे, इसी के बेसिस पे वन, टू और थ्री टाइप रखे हैं, इसी के बेसिस पे, ठीक है। अब हम इसकी संरचना देखते हैं, इसका, इसका मतलब थोड़ा सा इसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। ये है आनुवंशिक संरचना, ठीक है। अब इसकी संरचना देखते हैं, ठीक। तो इसके क्लासिफिकेशन ये क्या होता है कि भाई ये एक दूसरे से बहुत अलग होते हैं। कुछ क्या होते हैं, कुछ, कुछ में आरएनए होता है, कुछ में डीएनए होता है, ठीक है। हम्म, क्या आनुवंशिक पदार्थ यानी कि जेनेटिक मटेरियल, ठीक है। अब इसके बेसिस पे देखते हैं हम कि ये कैसे, किसमें क्या नुकसान करते हैं, ठीक है। तो भाई इनमें हम जानते हैं कि आनुवंशिक पदार्थ क्या है, आरएनए और डीएनए, है ना। तो सबसे पहले पौधों के में देखें तो पौधों में क्या करते हैं ये? हम्म पौधों में जो वायरस नुकसान पहुंचाता है उसमें क्या उसमें क्या होता है? हम्म तो इसमें जो वायरस नुकसान पहुंचाता है वो सिंगल स्ट्रैंड आरएनए होता है। ठीक है, क्या हुआ? सिंगल स्ट्रैंड आरएनए हुआ। ठीक है, फिर अगर हम बात इस जंतुओं की करते हैं, सेकंड क्या आया हमारे पास? जंतु आए। ठीक है, अगर जंतु की बात कर रहे हैं तो इनमें क्या होगा? कौन वायरस, क्या स्पेशलिटी होगी वायरस की यहाँ पर? हम्म तो भाई वायरस जो है यहाँ पर क्या होगा? डबल हेलिक्स होगा, डबल हेलिक्स। ठीक है, या तो उसमें आरएनए होगा या डीएनए होगा। ठीक है, ओके, ठीक है। चलो अब तीसरा हमारे पास क्या आता है भाई? बैक्टीरिया। अभी हमने बैक्टीरिया को ही देखा था ना कि उसके ऊपर वो खाना खा रहा था, है बैक्टीरिया। ठीक है, बैक्टीरिया। अब बैक्टीरिया में क्या होता है वायरस, बताओ। इसका जो वायरस होता है वो क्या होता है? सिर्फ और सिर्फ डबल हेलिक्स, क्या हुआ? डीएनए, डबल हेलिक्स डीएनए होता है सिर्फ और सिर्फ। इसमें क्या हुआ? सिंगल स्ट्रैंड आरएनए हुआ। इसमें डबल हेलिक्स आरएनए या डीएनए कुछ भी हो सकता है, लेकिन इसमें सिर्फ और सिर्फ डीएनए होगा। ठीक है, हम्म चलो आगे बढ़ते हैं। चलो आनुवंशिक संरचना देख ली हम लोगों ने। आहा, चलो हम्म ये देखते हैं, चलो ठीक है। तो इसके हिसाब से हम क्या कह सकते हैं कि जो वायरस होता है, देखो मेन मेन पॉइंट देखते हैं। वायरस जो होता है वो प्रोटीन के अतिरिक्त, प्रोटीन, वायरस जो होता है वो प्रोटीन के अतिरिक्त अतिरिक्त जेनेटिक मटेरियल रखता है अपने पास, यानी कि अनुवांशिक पदार्थ रखता है। ठीक है, जेनेटिक मटेरियल किसके रूप में रखता है? हम्म चाहे वो डीएनए हो या आरएनए हो। ठीक है, हम्म जो वायरस है वो प्रोटीन के अतिरिक्त क्या रखता है अपने पास? जेनेटिक मटेरियल, यानी कि आनुवंशिक पदार्थ रखता है। ठीक है, दूसरा क्या है, किसी भी वायरस किसी भी वायरस में डीएनए और आरएनए एक साथ नहीं हो सकते। किसी भी वायरस में डीएनए और आरएनए एक साथ नहीं होंगे, एक साथ नहीं होंगे, ठीक है, ओके। चलो ये सुन, ये देख लिया हमने। हम्म, फिर, फिर क्या देखते हैं, वायरस में जो केंद्रक प्रोटीन होता है, हाँ, वायरस में क्या हुआ, केंद्रक प्रोटीन, केंद्रक, केंद्रक प्रोटीन, केंद्रक प्रोटीन और जेनेटिक मटेरियल यानी कि आनुवंशिक पदार्थ, जेनेटिक मटेरियल क्या होते हैं, संक्रा-, संक्रामक होते हैं, ठीक है, संक्रामक होते हैं, ठीक, मतलब बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। अब अगर हम उन वायरस की बात करते हैं, अगर हम उन वायरस की बात करते हैं जो पौधों में मिलते हैं, ठीक है, जो पौधों में मिलते हैं, तो उनकी बात करेंगे तो क्या होगा, हम्म, तो उन पौधों में क्या होता है, एक लड़ी, एक लड़ी वाला आरएनए होता है, ठीक है, एक लड़ी वाला आरएनए होता है। लेकिन अगर उसी वायरस की बात हम जंतु में करते हैं, ठीक है, जंतु में करते हैं तो क्या होता है, दोहरी लड़ी वाला आरएनए या डीएनए, ठीक है। अब यही वायरस अगर, यही वायरस अगर बैक्टीरिया में देखें, बैक्टीरिया के लिए देखें तो दोहरी लड़ी वाला होगा, ठीक है, क्या होगा, दोहरी लड़ी वाला वायरस होगा। कौन सा होगा इसमें, हम्म, डीएनए। और हमने क्या बात करी थी भाई कि जो प्रोटीन का आवरण होता है, जो प्रोटीन का आवरण है, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, कैप्सिड, ठीक है, उसको क्या कहते हैं, कैप्सिड कहते हैं। तो भाई ये तो आनुवंशिक संरचना हो गई इसकी, ठीक है। चलो यहाँ तक सभी को क्लियर, किसी को कोई डाउट है? नहीं है ना? मुझे पूरी उम्मीद है कोई डाउट नहीं होगा, बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हो भाई आप, यूँ समझ जाते हो। हाँ कैसे, कमेंट्स देख के पता चलता है आपके, अच्छा लगता है जब आप अच्छे अच्छे कमेंट्स करते हो ना। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं भाई विषाणु जो है रोग कैसे उत्पन्न करते हैं। तो अगर इनके रोगों की बात करते हैं ना, तो ये वायरस क्या करते हैं, बहुत कॉमन सी बीमारियाँ हैं, मम्प्स, मम्प्स पैदा करते हैं ये, ठीक है। और क्या करते हैं, चेचक इनकी वजह से होती है, ठीक है, हर्पीज, ठीक, हर्पिस हो गई। और क्या हो गया? इन्फ्लुएंजा, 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 ठीक है, इन्फ्लुएंजा करते हैं। अगर हम ह्यूमंस में बात करते हैं इनकी, तो सबसे खतरनाक क्या करते हैं ये? एड्स, एड्स कर देते हैं। पौधों की बात करें तो पौधों में क्या करते हैं, हमने तंबाकू का देखा था ना एग्जाम्पल, हाँ, तो तंबाकू, ठीक है, क्या था? मोज़ेक रोग, ठीक है, पत्तियों का मुड़ना, पत्तियों का मुड़ना, हाँ, बौना होना, बौना होना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। और क्या कह सकते हैं हम? यही सब चीजें, ठीक है। बहुत छोटा सा टॉपिक है, फटाफट खत्म हो जाएगा। हम्म, ठीक है, चलो इसके बाद हम आते हैं हमारे वायरॉइड के ऊपर, ठीक है। अगर हम बात वायरॉइड की करते हैं तो भाई ईयर 1971 में, ईयर 1971 में एक व्यक्ति थे जिनका नाम था, क्या नाम था? टी ओ डाइनर। इन्होंने एक नया संक्रामक, नया संक्रामक कारक खोजा, संक्रामक कारक, ठीक है, जो क्या था, जो वायरस से भी छोटा था। क्या था? वायरस से भी छोटा था, ठीक है, वायरस से भी छोटा था। हम्म, और ये क्या कर रहा था भाई? ये एक बीमारी फैला रहा था, पोटैटो स्पिंडल, पोटैटो स्पिंडल क्या था आगे? हाँ बताओ, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर रोग, किसमें? पोटैटो में, मतलब आलू में। अब जो वायरॉइड थे इनमें आरएनए और प्रोटीन, इनमें आरएनए और प्रोटीन, इनका क्या था? अभाव था। जैसे वायरसेस में ये प्रेजेंट थे, लेकिन यहाँ क्या थे? ये एब्सेंट थे, ठीक है, और इसीलिए इनका नाम क्या पड़ा पड़ा वायरॉइड, वायरॉइड, इसी वजह से इनका नाम वायरॉइड पड़ा। ठीक है, ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म ये देखो पोटैटो नॉर्मल ऐसे होता है, ठीक है, ऐसे होता है, लेकिन जब इसमें बीमारी हो जाती है तो ये पोटैटो ऐसे बन जाते हैं लंबे लंबे से, ठीक है। हम्म ये इसकी बीमारी की वजह से होता है, वायरॉइड की। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं और अपना लास्ट टॉपिक देखते हैं, लाइकेन। तो लाइकेन के बारे में हम जानते हैं कि ये क्या है, ये शैवाल और कवक का सहजीवी, ये क्या है, शैवाल और कवक, इसका क्या है, सहजीवी सहवास है, मतलब ये एक साथ रहते हैं, सहजीवी सहवास, एक साथ रहते हैं ये, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे क्या होता है भाई, जो शैवाल घटक है, शैवाल घटक, इसको क्या बोलेंगे शैवाल घटक को, शैवालांश, ठीक है, शैवालांश बोलेंगे। लेकिन जो कवक, कवक का घटक होगा उसको क्या बोलेंगे, माइको, माइकोलायंट, ठीक है, माइकोलायंट कहेंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट क्या बोलता है भाई लाइकेन की जो शैवाल होता है वो क्या करता है, शैवाल क्या करता है, कवक के लिए क्या कर रहा है, भोजन बना रहा है, ठीक है, भोजन बनाता है, भोजन बनाता है, ठीक है। और इसके बदले में क्या करता है, इसके बदले में कवक क्या कर रहा है, कवक क्या कर रहा है, उसको रहने के, उसको खनिज दे रहा है, खनिज दे रहा है, और क्या कर रहा है, उसको आश्रय दे रहा है, ठीक है, मतलब रहने के लिए आश्रय दे रहा है, ठीक है। तो दोनों क्या कर रहे हैं, साथ में रह रहे हैं और एक दूसरे को बेनिफिट दे रहे हैं, ठीक है ना। फिर एक और चीज, इंपॉर्टेंट चीज जो है कि जो लाइकेन है ये कहाँ होता है, जो लाइकेन है ये कहाँ हो, ये क्या होता है, ये प्रदूषण, प्रदूषण के अच्छे संकेतक होते हैं, ठीक है, अच्छे संकेतक होते हैं ये। इसका मतलब जहां पे प्रदूषण होता है, जहां ज्यादा प्रदूषण होता है ये वहां नहीं होते हैं, ठीक है। और फाइनली ये लेक्चर यहाँ खत्म और इस लेक्चर के साथ साथ क्या हुआ, चैप्टर भी खत्म, ठीक है। अब बोलोगे मैम बोर हो गए हैं अब, बस प्लीज, तो हो गया बच्चा, हो गया, चैप्टर भी खत्म हो गया, लेक्चर भी खत्म हो गया, बोर मत हो, ठीक है। मुझे पता है क्योंकि ये पूरा थ्योरी वाला चैप्टर था, ठीक है, जहाँ थोड़े बहुत डायग्राम्स आते हैं वहां हमको थोड़ा इंटरेस्ट आता है डायग्राम्स को बनाने में, समझने में। थ्योरी वाले में थोड़ा सा हो जाता है, लेकिन पता है जो थ्योरी वाला चैप्टर होता है ना, उसमें एक फायदा होता है कि थ्योरी हम अच्छे से समझ लेते हैं ना, तो हमारे उसमें मार्क्स ज्यादा आ जाते हैं, थ्योरी से हम मार्क्स बना लेते हैं अपने। इस चीज को हमेशा याद रखना, अगर थ्योरी याद हो जाएगी ना आपको तो मार्क्स अच्छे आते हैं। हम्म, तो बच्चा पार्टी, चैप्टर खत्म, लेक्चर खत्म, हम्म, मैं भी चलती हूँ, आप भी अपनी अपनी बेल्ट खोल लो, आराम से घूमो फिरो, खाओ पियो, नाचो, मस्ती करो, लेकिन पढ़ना नहीं भूलना है, रिवीजन करना है, ठीक है। अगले चैप्टर में मिलेंगे हम नए टॉपिक के साथ, ठीक है, अगले लेक्चर में मिलेंगे हम नए चैप्टर के साथ, नए टॉपिक्स के साथ, ठीक है। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, अपना ख्याल रखो, अच्छे से रहो, ठीक है।